Palkon Per Thehray Khwab अस्कलम हबीबा उमैर। किस्त नंबर दो। अरे ये तो मैंने सोचा ही नहीं था, शुमाइला हैरत से हंसी। वाह नायला, तू तो समझदार होने लग गई है मेरे साथ रहते रहते। वो उसका कंधा थपथपा कर बोली। शुक्रिया शुक्रिया, नायला दाद वसूल करने लगी। शुमाइला वली को लेकर एक तरफ होली, जबकि रिजवान का कोई अता पता नहीं था कि किधर है। अरे आली, इधर आओ, देखो यहाँ चूड़ियां कितनी जबरदस्त हैं, नायला चहक कर बोली। आली उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। वदिया को अपना आना बेकार लगा, किसी को फिक्र ही नहीं थी कि वो भी है। वली पहले आप मुझे जोड़ा दिलाएं, फिर उसके साथ चूड़ियां और फिर ज्वेलरी और सैंडल भी, शुमाइला नाज दिखाते हुए बोली। जी बेगम साहबा, क्या याद रखेंगे आप, वली फराख दिली से बोला, जबकि बेगम साहबा सुनकर शुमाइला का चेहरा लाल टमाटर हो गया। आली परफ्यूम देख रहा था जब नायला आ गई। तुम्हें पता है आली, मेरे पास बहुत से परफ्यूम्स हैं और बहुत महंगे वाले भी। अच्छा, आली ऐसे बोला जैसे मरूब हो रहा हो। भाई जरा ये तो दिखाओ। नायला ने दुकानदार से परफ्यूम मांगा। हम्म, अच्छी खुशबू है, वो हाथ पर छिड़क कर बोली। तुम भी देखो आली, वो अपना हाथ उसकी नाक के करीब करके बोली। नहीं, मुझे अच्छा नहीं लगा। अच्छा चलो कोई और देख लेते हैं। वो दोबारा परफ्यूम्स की तरफ मुतवज्जा हुई। वो चलते चलते चूड़ियों के स्टॉल पर आई। दफतन उसकी नजर एक सेट पर पड़ी। हाय, ये तो बिल्कुल मेरे सूट के रंग के हैं। वो खुश हो गई, मगर जैसे ही उसे ख्याल आया कि उसके पास पैसे नहीं हैं, उसकी खुशी मांद पड़ गई। मामू जाने से पहले जो पैसे उसे देकर गए थे वो उसने अपनी किताबों और नोट्स बनाने में खर्च कर दिए थे। वो अफसोस से उस सेट को देख रही थी कि पीछे से नायला आ गई। यहाँ क्या कर रही हो तुम? चलो ये पकड़ो, अब गुम ना हो जाना, ईद की वजह से काफी रश है। उसने शॉपर उसे जबरदस्ती पकड़ाए। वो उसकी पैरवी में चलने लगी। अरे नायला ये देख, मैंने कितनी सारी शॉपिंग की है। शुमाइला ने खुशी से अपने दोनों हाथों में पकड़े शॉपर्स दिखाए। लगता है भाई की जेब खाली हो गई है, आली ने मजाक किया। अब ऐसी भी बात नहीं है, तुम्हारे भाई ने अपनी खुशी से कराई है शॉपिंग, शुमाइला झट से बोली। हम्म, इतने शॉपर्स देखकर लग रहा है, अली अपनी हंसी रोकते हुए बोला। अरे वदिया जरा ये पकड़ना, मैं अपने बाल ठीक कर लूं, शुमाइला वदिया को सारे शॉपर्स थमाते हुए बोली। वदिया ने बमुश्किल सारे शॉपर्स हाथ में पकड़े। शुमाइला ने नायला को आंख मारी और दोनों हंसकर आगे बढ़ी, जबकि बेचारी पीछे शॉपर से जूझ रही थी।
सब आ गए हैं तो चलें। वली ने घड़ी पर नजर दौड़ाई। साढ़े बारह बज रहे थे। अरे ये आली कहाँ है? रिजवान बोला। आ जाएगा वो, इतनी देर में आइसक्रीम खाते हैं। नायला पास ही दुकान की तरफ इशारा करते हुए बोली। हम्म चलो ठीक है, उसका इंतजार भी हो जाएगा और मजा भी आएगा। रिजवान तो सदा का भूखा था, फौरन हामी भर ली। वली ने आली को फोन किया और उसे बताया कि वो लोग कहाँ पर हैं। थोड़ी देर बाद वो भी आ गया। कहाँ चले गए थे तुम आली? वली ने पूछा। भाई सोचा थोड़ी शॉपिंग कर लूं मैं भी ईद की, उसने शॉपर्स बढ़ाते हुए कहा। हम्म अच्छा है, अब चलें, काफी देर हो गई है, पार्किंग में से भी निकलने में देर लग जाएगी। वली गाड़ी की तरफ बढ़ा। वदिया आते ही किचन में गई और पानी पिया। शुमाइला और नायला ने उसे अपने पीछे बहुत घुमाया था और शॉपर्स पकड़ पकड़ के उसके हाथ लाल हो रहे थे। उसने अपने दोनों हाथ आगे फैलाए, उसके हाथ दुख रहे थे। घड़ी पे नजर डाली जो डेढ़ का हिस्सा दिखा रही थी। अब घंटे बाद सहरी भी बनानी है। उसका लहजा थकन सता था, जबकि बाकी लोग आराम करने चल दिए। वो कमरे में आई तो लाइट पहले ही जल रही थी। दफतन उसकी नजर बिस्तर के दरमियान उस शॉपर पर पड़ी। है, ये किसने रख दिया? वो शॉपर की तरफ बढ़ी। शॉपर खुला तो उसमें से वही चूड़ियों का सेट निकला। सात चूड़ियों के रंग के इयररिंग भी थे और एक कोन मेहंदी। अरे ये किसने मेरे लिए रखा है? वो ये चीजें देखकर बच्चों की तरह खुश हो गई। यकीनन वली भाई ने रखा होगा, एक वो ही तो है जो थोड़ा बहुत मेरा ख्याल रख लेते हैं, और किसी तरफ उसका ध्यान ही नहीं गया। थैंक यू वली भाई। वो गायबाना उसका शुक्रिया अदा कर रही थी और बार बार चीजों को देख रही थी। उन चीजों को देखकर वो अपना थोड़ी देर पहले वाला दर्द भूल गई थी। अगले दिन वो दोनों चली गई थीं और उसी रात चांद नजर आ गया। आज काम कम था, इसलिए वो जल्दी फारिग होकर मेहंदी लगाने लगी। उसने दोनों हाथों पर जैसे तैसे मेहंदी लगाई। खाली टिक्की बनाकर ही वो बहुत खुश थी। वदिया प्लीज चाय बना दो, मेरे सर में दर्द हो रहा है। आली नॉक किए बगैर अंदर घुस आया। वदिया ने नागवारी से देखा। ओह, तुमने तो मेहंदी लगाई हुई है, चलो रहने दो तुम, अब तुम अपनी मेहंदी ना धोने बैठ जाना, मैं खुद ही बना लूंगा। वो खुद कहकर चला गया। ऐसे कह रहे थे जिसे मैं वाकई अपनी मेहंदी धो डालती। वो दोनों ईद नमाज पढ़कर आए तो वदिया भी तैयार थी। उसने नाश्ते में सवैयां बनाई थीं। हाथों में चूड़ियां पहने, कानों में इयररिंग्स पहने वो बहुत अच्छी लग रही थी। वली भाई, मैं अच्छी लग रही हूँ ना? वो बच्चों की सी मासूमियत से बोली, जबकि सामने खड़े आली को यकसर नजरअंदाज कर दिया। हम्म, अच्छी लग रही हो, वली ने मोबाइल पर एसएमएस टाइप करते हुए उसे देखे बगैर कहा।
Thank you. वो खुश होकर किचन में चली गई। वली भाई, मेरी ईदी। नाश्ते से फारिग होकर उसने वली से हमेशा की तरह ईदी मांगी। हाँ भाई, ये तो तुम्हारा हक है। उसने जेब से पांच सौ का नोट निकाला और उसके हाथ पर रख दिया। वदिया खुश हो गई। अरे यार आली, तू घर पर ही है ना? मैं जरा अपने दोस्तों से मिला हूं। वली उठते हुए बोला। हम्म। आली ने सर को जंबिश दी और टीवी देखने लगा। अच्छा, अब्बू की फ्लाइट दो बजे की है ना? वली ने जाते जाते सवाल किया। हम्म। आली ने एक बार फिर सर हिलाया। ओके, फिर एक बजे निकलेंगे लेने के लिए, मैं तब तक आ जाऊंगा। वो जाते जाते बोला। वदिया ने चाय के दो कप बनाए, एक कप उसे दिया और दूसरा खुद लेकर ऊपर जाने लगी कि आली ने उसे आवाज दी। वदिया रुको, ये ले लो। जी? वो खड़े खड़े बोली। अपनी ईदी ले लो मुझसे। वो जेब से पैसे निकालते हुए बोला। आप देंगे? वदिया की आंखें हैरत से फैल गईं, क्योंकि जिंदगी में पहली बार आली उसे कुछ दे रहा था खुद से। हाँ भाई, और भी कोई है क्या? वो चिढ़ गया। वदिया उसकी तरफ बढ़ी, उसने हाथ आगे किया। आली ने सौ सौ के कई नोट निकालकर उसके हाथ पर रख दिए। ये सारे? उसे फिर हैरत हुई। हाँ भाई, ये सारे। आली मुस्कुराया। Thank you भाई, कहकर वो सीढ़ियां चढ़ने लगी, जबकि हैरत से उसका मुंह अब भी खुला था। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि आली ने उसे खुद ईदी दी है। शाम को मामू और ममानी आ गए। मामू ने उसे ढेरों प्यार दिया, जबकि रुकैया बेगम ने बादल नाख्वास्ता उसे गले लगा लिया। वदिया की आंखें भीग गईं मामी के प्यार करने पर, जबकि रात के खाने पर सकिया बेगम बमा अहलो अयाल तशरीफ ला रही थीं। सो वो आंसू पोंछ कर किचन में घुसी। खाना पकाते हुए वो ये सोच रही थी कि उसकी सारी जिंदगी बस यूं ही घर के कामों में, खास कर किचन में ही बसर हो जाएगी। काफी दिनों से मेहमानों की आमद जारी थी। सभी मामू और ममानी से मिलने आ रहे थे। दादा जान का फोन भी आया था कि उन्होंने कहा था कि वो एक बार गांव का चक्कर जरूर लगा ले। वो उससे मिलना चाहते थे। वो जाना चाहती थी, मगर मसरूफियत की वजह से जा नहीं पा रही थी। पेपर भी अगले हफ्ते हो रहे थे। उसने सोचा कि एक बार पेपर्स देखकर वो रहने के लिए जाएगी। हफ्ते की शाम को वली की डेट फिक्स करने जाना था। वली तो खुशी से फूले नहीं समा रहा था। हर वक्त कुछ न कुछ गुनगुनाता रहता था। भाई, तुम्हें कुछ ज्यादा ही खुशी नहीं हो रही शादी की? आली ने उसे घेर लिया। यार, जब मन चाहा जीवन साथी मिलता है ना, तब ऐसी ही खुशी होती है मेरे भाई। वो उसकी ठोड़ी हिलाते हुए बोला। मन चाहा साथी, आली ने खींच कर लफ्ज अदा किया, साथ ही भवें उचकाईं। हाँ, मन चाहा साथी, मुझे शुमाइला पसंद है।
सिर्फ पसंद? आली हैरत से बोला। मुझे लगा शायद इश्क वगैरह का बुखार है। वो हंसा। हाँ यार, थोड़ा ये भी चक्कर है। उसने सरगोशी की और मुस्कुराया। अल्लाह तुम्हें ढेरों खुशियां दे, सच्चे दिल से दुआ दी। शुक्रिया मेरे भाई। वली ने कंधा थपथपाया। सारे जाने को तैयार थे, उसका मूड भी नहीं था और उससे पूछा भी किसी ने नहीं था, लिहाजा चुप करके अपने कमरे में आ गई और किताबें खोल ली। वदिया बेटा, तुम्हारे पेपर कब से शुरू हैं? नाश्ते पर मामू ने पूछा। मामू परसों से हैं, वो प्लेट उठाते हुए बोली। हम्म, अच्छा है, तुम भी फारिग हो जाओगी, फिर अपनी मामी का हाथ बटा देना, ठीक है? जी मामू। वो खामोशी से नाश्ता करने लगी। अच्छा है कि भाई की शादी बड़ी ईद के बाद है, अभी दो महीने हैं, मैं तब तक पेपर से फारिग हो जाऊंगी, उसने सोचा। मैंने तो ढेरों ख्वाब देखे हैं अपने बेटों की शादियों के, सारे अरमान पूरे करूंगी मैं। हाँ। रुकैया बेगम बोली। जी अम्मी, सारे अरमान पूरे कर लीजिएगा। आली ने भी हिस्सा लिया। हाँ देखें जरा कैसे शर्मा रहे हैं भाई, ऐसे तो कभी शुमाइला भी नहीं शर्माई। आली वली की शक्ल देखकर हंस पड़ा। सभी मुस्कुराए। आली, अब तुम उसे भाभी कहा करो, क्या शुमाइला शुमाइला बोलते रहते हो? रुकैया बेगम ने टोका। जी अम्मी, कह दूंगा भाभी, जब भाई के निकाह में आएगी, अभी तो मेरा कोई इरादा नहीं है, उसने तुर्की बतुर्की जवाब दिया। उसे पता नहीं क्यों चिढ़ सी होती जा रही थी खाला की फैमिली से। जब देखो तो तब इधर आ टपकते थे, ऊपर से उनके बच्चों की बेबाकियां। हाँ, उसने हुंकारा भरा और चाय का कप उठाकर कमरे में आ गया। वदिया किचन साफ करके दोपहर के लिए फ्रिज में से सब्जी निकाल कर काट दो और फिर जोहर के बाद चूल्हे पर चढ़ा देना। रुकैया बेगम ने बर्तन उठाते वदिया को हुक्म दिया। नहीं बेटा, तुम बस बर्तन किचन में रखो और कमरे में जाकर पढ़ो, तुम्हारे इम्तिहानात हैं, जाओ, शाबाश। वदिया ने मशकूर निगाहों से मामू को देखा। और हाँ, जब तक तुम्हारे इम्तिहानात नहीं हो जाते मुझे तुम काम करती नजर ना आओ। वो मुस्कुराए। जी मामू। वदिया खुश हो गई। वो काम नहीं करेगी तो क्या फरिश्ते आएंगे? रुकैया बेगम को वकार साहब की बात एक आंख नहीं भाई थी। फरिश्ते नहीं आएंगे बेगम, बल्कि आप काम करेंगी। बच्ची के इम्तिहान हैं, थोड़े दिन तो उसकी जान बख्श दें। उसके कोई अनोखे इम्तिहान नहीं है। हम्म, जान बख्श दें। रुकैया बेगम का पारा हाई हो रहा था। मैं तो जैसे जुल्म के पहाड़ तोड़ती हूँ ना, बस जरा घर का थोड़ा काम ही तो करती है। बस काम ही करती है, सारा दिन तो कोल्हू के बैलों की तरह काम में जुटी रहती है। जब देखो तो कभी किचन और कभी दूसरे काम। मैं कुछ बोलता नहीं तो इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि मैं देख नहीं रहा, समझिए आप। वकार साहब को गुस्सा आ गया। और रहा काम का सवाल, तो अगर थोड़े दिन आप काम कर लेंगी तो शान में कमी वाकया नहीं होगी, और अगर ज्यादा ही काम लग रहा है तो अपनी बहन को या फिर बेटियों को उनकी बुला लें। वैसे भी हर दूसरे दिन यहाँ मौजूद होती है ना।
भागी हुई आ जाएंगी, आपका दिल भी लग जाएगा और काम भी करवा देंगी। वो बोलने पर आए तो बोलते चले गए। गुस्से में अखबार पटका और मेज पर से उठ गए। हाँ, बुला लो अपनी बहन को, इन्हें तो वैसे ही वो खटकती रहती है। रुकैया बेगम का पारा किसी तौर कम होने में नहीं आ रहा था। इम्तिहानात के बावजूद वो मामी का थोड़ा बहुत हाथ बटा देती थी। वो जो भी कहें ये उनका एहसान था कि उन्होंने उसे पाला था। बेशक वो कभी कभी बहुत गुस्सा कर जाती थी, मगर फिर भी वदिया उनकी इज्जत करती थी। अब वैसे भी वक्त गुजरने के साथ साथ सफेदी उनके बालों में बढ़ रही थी और इस सफेदी के तकाजे भी। कभी जोड़ों में दर्द तो कभी कमर में। ये सब सोचकर ही वो उन्हें ज्यादा काम नहीं करने देती थी। उसके इम्तिहान क्या खत्म हुए, उसे लगा कि उसके दूसरे इम्तिहान शुरू हो गए हों। मामी के साथ कभी एक मार्केट तो कभी दूसरी मार्केट में घन चक्कर बनकर घूमना, कभी किसी दुपट्टे को गोटा किनारी लगाना, कभी कोई सूट सीना। गर्ज वो बहुत ज्यादा मसरूफ हो गई थी। कीमती कपड़े तो वो दर्जी से सिलवा रही थी, जबकि कुछ हल्के घर में पहनने वाले कपड़ों की जिम्मेदारी उन्होंने वदिया को दे दी थी। वो दुपट्टे लेकर बैठी लेस लगा रही थी जब नायला और रिजवान आ गए। अस्सलाम वालेकुम खाला, नायला की आवाज लाउंज में गूंजी। लाउंज में बैठे सभी लोग मुतवज्जा हुए। वालेकुम अस्सलाम मेरी बच्ची, आ जा। उन्होंने सोफे पर अपने साथ जगह बनाई। वदिया का रिजवान को देखकर सारा मूड खराब हो गया। उसके चेहरे पर अजीब सी बेचैनी उभरने लगी, जबकि रिजवान लाली टपकाते मुंह से हंस हंस कर उसे घूर रहा था। उसकी नजरों की तपिश से वदिया का चेहरा जलने लगा था। अरे तू अभी तक बैठी है, जा जाकर चाय ला, चल उठ। रुकैया बेगम ने उसे बैठे देखा तो गरजी। जी, वो उठ गई। तुमने शादी की तैयारी कर ली आली? नायला आली से मुखातिब हुई। हाँ बस हो रही है, वो टीवी पर नजरें जमाए बोला। मेरी तो दौड़ें लग रही हैं। पता है खाला, मैंने पूरे छह जोड़े बनवाए हैं अपनी बहन की शादी के लिए और ढेरों शॉपिंग कर रही हूँ मैं। हाँ, वो ऐसे बोली जैसे पता नहीं कितना नेक काम कर रही हो। आली को उसके अंदाज पर हंसी आ गई। वदिया चाय की ट्रे और दूसरे लवाजमात लेकर आ गई। रिजवान ने एक गलीज नजर उसके पूरे सरापे पे डाली। वो सोफे के बिल्कुल सामने बैठा था जहां पहले वदिया बैठी हुई थी, इसलिए उसने अपनी चीजें उठाई और गैर महसूस तरीके से आली के साथ सोफे पर जम गई। चाय तो बड़ी कड़क बनाई है तुमने वदिया, बिल्कुल अपनी तरह, वो दांत निकाल कर बोला, जबकि वदिया ने पहलू बदला। वो हर मुमकिन कोशिश कर रही थी उसे नजरअंदाज करने की। रिजवान की गंदी नजर उसे अपने अंदर चुभती महसूस हो रही थी। उसकी बेचैनी को आली ने साफ महसूस किया। उसने एक कहर आलूद नजर रिजवान पर डाली, मगर वो खाने में मसरूफ था कि उसे पता ही नहीं चला। वदिया को यूं आली के साथ सोफे पर बैठा देखकर नायला के तन बदन में आग लग गई थी। वो ट्विस्टर सोफे पर बैठे थे। आली थोड़ा फैल कर बैठा था और वदिया दोनों पांव ऊपर किए एक तरफ थी।
दोनों में मुश्किल से दो तीन हाथ का फासला था। नायला, तुम शुमाइला का सूट लाई? रुकैया बेगम ने तस्वीर एक तरफ की। नायला, नायला किधर हो तुम? रुकैया बेगम ने उसे कंधे से हिलाया। जी जी खाला, लाई हूँ। वो बैग से सूट निकालने लगी। सूट खाला को देखकर उसने आली को देखा। वो वदिया को गौर से देख रहा था, जबकि वो गोटा किनारी लगाने में मसरूफ थी। आली ने हाथ बढ़ाकर दुपट्टे का एक सिरा और गोटे को देखने लगा। खाला, कोई काम हो तो आप मुझे बुला लिया करें। नायला ने ऊंची आवाज में अपनी खिदमात पेश की। आप अकेली होती हैं ना? वो वदिया को घूर कर बोली। अरे जीती रह तू। रुकैया बेगम बाग बाग हो गई और बढ़कर उसका माथा चूम लिया। अकेली? अकेली क्यों? वदिया है ना, तुम अपने घर का काम ही करा लो, ये ही बहुत बड़ी बात है। आली ने बहुत पर बहुत ज्यादा जोर दिया। लहजा यकसर मजाक उड़ाने वाला था। नायला ने उसके लहजे पर सुबकी महसूस की। चलो रिजवान तुम, वो ये कहकर उठ गई, जबकि वदिया उन सबसे बेनियाज अपने काम में मसरूफ थी। उन दोनों के निकलते ही वदिया ने सुख का सांस लिया। आली ने अज खुद उसकी ये हरकत नोट की। शादी की तैयारी की वजह से दोनों फैमिलीज का एक दूसरे के यहाँ आना जाना और ज्यादा बढ़ गया था, जबकि साइज तो कभी कुछ तो कभी कुछ। आली ने वदिया की हरकत और सकनात नोट करना शुरू कर दी। जब भी रिजवान आता था उसके चेहरे पर अजीब सी बेचैनी आ जाती थी। वो उसे नजरअंदाज करने की कोशिश करती थी या फिर मंजर से हटने की, जबकि रिजवान के मायने खेज जुमले और उसका देखने का अंदाज वदिया को बड़ा लोफराना महसूस होता था। कुछ उसका हुलिया भी वैसा ही था। जहां तक खाला के घर आने जाने की बात आती तो वो कोई न कोई बहाना बनाकर टाल जाती। आज भी खाला और रिजवान आए हुए थे और वो शरबत देकर ऊपर चली गई थी। रिजवान भी शरबत पीकर उठ गया। उसके कदम ऊपर की जानिब उठते देखे तो आली भी उठ गया। आपा, मैं आपसे आज खास बात करने आई हूँ, ज़किया बेगम राजदाराना लहजे में बोली। खैरियत तो है ना? रुकैया बेगम घबरा गई। हाँ आपा, खैरियत है। मैं ये कहने आई थी कि तुम बारात पर उस मनहूस लड़की को ना लेकर आना। मैं नहीं चाहती कि हमारे बच्चों का इतना बड़ा दिन उस मनहूस की वजह से बर्बाद हो या उनकी आने वाली जिंदगी खराब हो। हम्म, मैंने तो ये सोचा ही नहीं था। वो वाकई परेशान हो गई। उसके कदम ही सब्ज हैं, इसलिए आते ही मेरी सास को खा गई थी। इसीलिए तो आपा, बाकी सब दिन तो चलो फिर बर्दाश्त कर लेंगे, मगर बारात में तो हरगिज ना लाना, कोई ना कोई बहाना बनाकर छोड़ आना, ठीक है? वो इत्मीनान कर लेना चाहती थी। हम्म, तुम फिक्र ना करो, मैं कर लूंगी कुछ ना कुछ, रुकैया बेगम ने तसल्ली दी। आज माइयों का फंक्शन था, आज उसका जाना जरूरी था। हालांकि रिजवान का सोच सोच कर उसका खून खौलने लगा था। उसकी बदतमीजियां दिन ब दिन बढ़ती जा रही थीं। कभी कभी वो कोई ऐसी बात कह देता कि वो सर से पांव तक सुलग जाती और कभी ऐसे मायने खेज फिक्रे कि वो शर्म से पानी में गौताजन हो जाती, मगर उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो किससे बात करे। अगर मामू से करती तो यकीनन बदमस्की हो जाती। वली भाई का मूड वो खराब करना नहीं चाहती थी और मामी तो कभी भी उसका यकीन नहीं करती। और रहा आली, तो उसने कभी उससे कोई अच्छी उम्मीद न बांधी थी, लिहाजा कड़वा खूंट पी गई। बेदिली से तैयार होकर नीचे आई। नीचे मेहमानों से घर भरा पड़ा था। मेहमानों से मिलते मिलाते वो अपनी परेशानी किसी हद तक भूल गई। अरे वदिया, इधर आ, मामी ने उसे बुलाया। अरे तूने थाल तैयार कर लिया है ना? जी मामी, मैंने सब रख दिया है, बस वो फूलों के गहने नहीं हैं। हाँ, याद दिलाया तूने। आली, ओ आली, इधर आ जल्दी। उन्होंने आली को जाता देखा तो बुला लिया। तुम फूलों के गहने लेकर आना। अच्छा, अभी तो टाइम नहीं है, ऐसा करूंगा कि जाते वक्त ले लूंगा। चलो ठीक है वदिया, तुम आली के साथ आना। वो वदिया से मुखातिब हुई और हाँ, कोई गड़बड़ मत करना, समझी? साथ ही उंगली उठाते हुए तंबीह की। जी मामी। वो खामोशी से सर झुका गई। पीला और लाल जोड़ा पहने, बालों में परांदा डाले, हल्के से मेकअप में वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। आली ने पहली बार शायद उसे गौर से देखा था। आली यार, तुम सब मेहमानों को गाड़ी में बिठाओ और बेगम तुम भी मेरे साथ चलो। वकार साहब भी मसरूफ अंदाज में नजर आए। जी अब्बू, मैं सबको गाड़ी में बिठा देता हूँ, आप और अम्मी अपनी गाड़ी में चलें, मैं फिर बाइक पर आ जाऊंगा, आप निकलें क्योंकि ड्राइवर आपको फॉलो करेगा। आली निकलते हुए बोला। वदिया, तुम भी आली के साथ बाइक पर आना। अच्छा? रुकैया बेगम बोली। जी मामी। वो एक बार फिर थाल देखने लगी कि कहीं भूले से कुछ भूल तो नहीं रही ना, क्योंकि थोड़ी सी गलती मतलब जग हंसाई, क्योंकि मामी सौ बंदों के सामने भी उसकी इज्जत अफजाई करने से दरेग न करती। वो सोफे पर बैठी आली का इंतजार कर रही थी। घर तकरीबन खाली हो चुका था और वो अब तक नहीं आया था। अरे वदिया, तुम नहीं गई? वली ने उसे अकेला देखा तो उसकी तरफ आ गया। नहीं भाई, मुझे आली भाई के साथ जाना है और वो अब तक नहीं आए। वो घड़ी पर नजर दौड़ा कर बोली। सबको निकले तकरीबन आधा घंटा हो गया था। वो तो शुक्र कि उसने थाल भिजवा दिया, वरना तो बस। वो सोच रही थी कि आली आ गया। अरे यार, किधर था तू? कब से तेरा इंतजार कर रही है। वली ने वदिया की तरफ इशारा किया जो हाथ घुटने से टिकाकर ठोड़ी पर जमाए उन्हें ही देख रही थी। वो बाइक खराब हो गई थी, वही ठीक कराने गया था, आली ने जवाब दिया। वली के फोन की घंटी बजी तो वो निकल गया। चले। वदिया खड़ी होकर सर पर दुपट्टा जमाने लगी। दफतन आली बोला, तुमने चूड़ियां नहीं पहनी, वो तो पहन लो। फौरन उसकी नजर अपनी सूनी कलाई पर गई। परेशानी में वो चूड़ियां पहनना भूल गई थी। मैं अभी आती हूँ, वो कहकर ऊपर दौड़ी। जब वो नीचे आई तो उसकी दोनों कलाइयों में लाल और पीले रंग की ढेरों चूड़ियां खनक रही थीं।
अब और भी ज्यादा अच्छी लग रही हो। आली उसे देखकर मुस्कुराया। जी? वदिया को लगा कि उसे सुनने में कोई गलती हो रही है। जिंदगी में शायद पहली बार वो आली के मुंह से अपनी तारीफ सुन रही थी। कुछ नहीं, चलो। वो बढ़ गया। जब वो ज़किया खाला के घर दाखिल हुई तो शुक्र अदा किया। अभी ज्यादा लोग नहीं थे। कहाँ रह गई थी तुम? मामी ने उसे दबोच लिया। वो भाई की बाइक खराब हो गई थी। उसने फूलों का शॉपर मामी को पकड़ाया। उसकी थोड़ी और खिंचाई होती अगर वो आंटी मामी को मुखातिब न करती। मामी उस आंटी की तरफ मुतवज्जा हुई तो वो वहां से खिसक गई। माइयों के फंक्शन का इंतजाम खाला ने अपनी गली में ही करवाया था। आहिस्ता आहिस्ता मेहमानों की आमद बढ़ गई। अब खूब रौनक लग गई थी। आज तो तुम कुछ ज्यादा ही कयामत ठा रही हो वदिया जानी। रिजवान की आवाज उसकी समातों से टकराई तो वो करंट खाकर पीछे हटी। तो, तो तुम? वो बमुश्किल बोल पाई। उसने इधर उधर नजर दौड़ाई। सब लोग अपनी मस्ती में गुम थे। इससे पहले कि वो बढ़ता, उस साइड से निकलकर पीछे वाली निशिस्तों पर बैठ गई। आली की उस पर अचानक नजर पड़ी। वदिया का रंग उड़ा हुआ था। वो उसके पास चला आया। तुम ठीक हो वदिया? उसकी आवाज पर वो उछल पड़ी। जी जी भाई, मैं मैं ठीक हूँ। वो उसकी तरफ देखकर बोली, जहां अभी कुछ देर पहले रिजवान था। ये लो पानी। आली ने थोड़े फासले पर पड़े टेबल से पानी का ग्लास बढ़कर पकड़ा। उसने एक सांस में पूरा ग्लास खाली कर दिया। तुम्हें क्या हुआ है वदिया जी? रिजवान उसकी तरफ आ गया। उसे देखकर उसका दिल हौलने लगा। उसने लाशऊरी तौर पर ग्लास को मजबूती से पकड़ लिया, जबकि रिजवान उसकी हालत से लुत्फअंदोज हो रहा था। आली ने रिजवान की गड़ी हुई नजरें और वदिया की बेचैनी नोट की। उसे मामला आहिस्ता आहिस्ता समझ में आने लगा। वदिया, तुम्हें अम्मी बुला रही हैं। वो वदिया से मुखातिब होकर बोला। जी, वो कहकर उठ गई। अरे रिजवान, तुम कहाँ चले? वो रिजवान को कंधों से पकड़कर बोला, जो खिसकने की तैयारी कर रहा था। रुक गया। तुम कभी मर्दों में भी बैठ जाया करो, जब देखो तब औरतों में ही घुसे रहते हो। वो उसे लेकर बाहर आ गया। दुल्हन को लाया गया था। अब रस्में शुरू हो गई थीं। रुकैया बेगम ने थाल से चूड़ियां निकाली तो गजरे ना पाकर बोली, अरे वदिया, मैं गजरे अंदर रखाई हूँ, तुम लेकर आओ जल्दी। जी मामी, मैं लाती हूँ। वो घर के अंदर चली गई। आली ने उसे अंदर जाते देखा और दोबारा बातों में मसरूफ हो गया। हर तरफ चीजें बिखरी हुई थीं। पता नहीं मामी ने गजरे किधर रख दिए हैं। वो चीजों के दरमियान ढूंढ रही थी। मैं मामी से पूछती हूँ कि किधर रखे हैं गजरे। मुसलसल नाकामी पर वो कमरे से बाहर निकल रही थी जब अचानक रिजवान दाखिल हुआ। किधर चले सोनियो? उसने अंदर दाखिल होते ही पीछे दरवाजा बंद किया। ये ये क्या कर रहे हो तुम? वदिया के इर्द गिर्द खतरे की घंटियां बजने लगीं। उसके मसामों से पसीना छूटने लगा। कुछ नहीं, बस सोचा तुमसे अकेले में चंद मोहब्बत की बातें कर लूं। वो उसकी तरफ बढ़ा। वो तीन कदम पीछे हटी। मुझे जाना है। वो निकलने लगी। रुक जानी। उसने फुर्ती से उसका हाथ पकड़ लिया। ये क्या बदतमीजी है रिजवान? उसे गुस्सा आ गया। उसने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की, मगर उसकी गिरफ्त वदिया की तमाम तर ताकत से ज्यादा थी।
मैंने कहा बदतमीजी की है सोने, सिर्फ हाथ ही पकड़ा है। वो उसकी आंखों में आंखें डालकर बोला, वैसे सच्ची आज यहाँ एक से एक आइटम आई है, मगर जो बात तेरे हुस्न में है ना वो किसी और में नहीं। वो सर से पांव तक उसे देखते हुए मदहोश लहजे में बोला। वदिया सुलग गई। पीछे हटो मनहूस इंसान। उसने दूसरे हाथ से उसे पीछे धकेला। शर्म नहीं आती तुम्हें ऐसी बेहुदा बात करते हुए? आज वो फट पड़ी थी। वो लावा जो इतने सालों का था बाहर आने पर तैयार था। गलीज इंसान, नफरत है मुझे तुम्हारी शक्ल से, समझे? तुम्हारी सोच इतनी गंदी है ना कि बस। वो बरस पड़ी। अरे वाह, तुझ में तो जबान भी है। रिजवान दांत निकाल कर बोला। मैं समझा गूंगी बहरी है, मगर नहीं साहब, गज भर लंबी जबान है तेरी। वो जेब से पान निकाल कर मुंह में डाल कर बोला और उसके और करीब आ गया। वदिया को शदीद गुस्सा आ रहा था। वो जाने लगी तो वो फौरन दरमियान में आ गया। मैंने तुमसे कुछ कहा है? मैं तो बस ये चाहता हूँ कि तुम अपना थोड़ा वक्त, अपनी ये तूफान जैसी जवानी मुझे दे दो। वदिया उसके जुमले पर आग बगूला हो गई। ठड़ाक। वदिया ने उसके गाल पर जन्नाटेदार थप्पड़ मारा। तुम जैसे घटिया इंसान पर मैं थूकना भी अपनी तौहीन समझती हूँ, समझे तुम? अब मुझे जाने दो, वरना मैं चीख चीख कर सबको इकट्ठा कर लूंगी। थप्पड़ पड़ने पर वो सुलग गया, जबकि वो बिफरी शेरनी की तरह उसे घूर रही थी। वो निकलने लगी तो उसने उसे दबोच लिया। तू है क्या चीज? हाँ, तेरी जैसी बड़ी देखी है मैंने, शराफत रास नहीं आई। देख अब मैं तेरे साथ क्या करता हूँ। उसने एक हाथ उसके मुंह पर रखा, जबकि दूसरे बाजू से उसको अपनी मुकम्मल गिरफ्त में कर लिया। वदिया के हवास गुम होने लगे, सारी बहादुरी हवा हो गई, जबकि आंखें धुंधला गईं। वो कैदी चिड़िया की तरह उसकी मजबूत गिरफ्त में फड़फड़ाने लगी थी। उसका दुपट्टा नीचे गिर गया, जबकि बाल परांदे की गिरह से आजाद होने लगे थे। अब मैं तुझे अपना मकसद पूरा करके ही छोड़ूंगा। वो उसे लेकर आगे बढ़ा, जबकि वदिया अपने हाथों से उसका हाथ अपने मुंह से हटाने की कोशिश कर रही थी। आंसू एक तवातर से बह रहे थे, जबकि उसके बदन से उठती खुशबू रिजवान को मदहोश कर रही थी। बाहर ढोलक शुरू हुई। वदिया काफी देर से बाहर नहीं आई थी। रुकैया बेगम को नायला ने गजरे दे दिए थे, लिहाजा उन्हें उसकी कोई फिक्र नहीं थी। आली को किसी अनहोनी का एहसास हुआ तो वो अंदर आ गया। वदिया को आवाज दी, मगर जवाब नदारद था। उसने दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हुआ। सरतन उसकी नजर फर्श पर पड़े दुपट्टे पर पड़ी। उसने तेजी से वो दुपट्टा उठाया। उसका दुपट्टा तो ये खुद कहाँ है? वो अंदर कमरों की तरफ तेजी से बढ़ा। अब बता कहाँ जाएगी गोरी? रिजवान उसके कान में बोला, जबकि पान की पीक उसके मुंह से निकलकर वदिया की गर्दन पर गिरी। वो उसे लेकर बेड की तरफ बढ़ा। अब भी उसका एक हाथ उसके मुंह पर था, जबकि दूसरे से उसने उसको मजबूती से पकड़ा हुआ था। वो अपने आप को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, जिसकी वजह से उसकी चूड़ियां भी टूट गई थीं और कुछ चूड़ियां उसकी कलाई में पेवस्त हो गई थीं, मगर उसे दर्द का एहसास नहीं था। डर के मारे उसकी रूह फना हो रही थी। रिजवान के बदन से पसीने की बू उसके दिमाग को माउफ कर रही थी।
अभी वो बेडरूम से चंद कदम के फासले पर था जब आली कमरे में दाखिल हुआ। कमरे के अंदर का मंजर देखकर उसका दिमाग घूम गया। वदिया रिजवान की मजबूत गिरफ्त से खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। उसकी कलाइयों से खून रिस रहा था। रिजवान ने उसे अपने फौलादी हाथों में जकड़ा हुआ था, जबकि वो किसी बेबस परिंदे की तरह जो पिंजरे में ताजा ताजा कैद होता है फड़फड़ा रही थी। बाहर से अब ढोलक की आवाज आ रही थी। रिजवान, आली गरजा। उसके एक हाथ में वदिया का दुपट्टा था। आली की आवाज पर रिजवान सकते में आ गया। उसकी गिरफ्त वदिया पर से ढीली पड़ गई। वो बिजली की तेजी से पलटा तो वदिया आजाद हुई। उसका सांस बहाल हुआ। आंखों में ढेरों आंसुओं की वजह से मंजर धुंधला हो गया। उसने अपनी आंखों को रगड़ा। उसका हुलिया अजीब हो रहा था। सारे बाल बिखर गए थे, कपड़ों पर शिकने आ गई थीं और कलाइयों से खून रिस रहा था। उसे इसका एहसास तक नहीं था। हवास बहाल हुए तो उसने सामने खड़े आली को देखा। आली भाई, वो तेजी से उसकी तरफ दौड़ी और उसके सीने से जा लगी। उसने मजबूती से उसका कुर्ता पकड़ लिया, जबकि कलाइयों का खून उसके कुर्ते में जज्ब हो रहा था। भाई, वो वो हिचकियों की वजह से उससे बोला नहीं जा रहा था। उसने उसको खुद से अलग किया और दुपट्टा उसके कंधों पर डाला। वदिया ने दुपट्टा ऐसे लपेटा जैसे इससे पहले वो बेलिबास थी। वो रिजवान की तरफ बढ़ा। गुस्से से उसकी आंखें लाल हो रही थीं। आली को यूं अपनी तरफ बढ़ता देखकर उसकी वो हालत थी, काटो तो बदन में लहू नहीं। उसने थूक निकला। आली, उससे बोला नहीं जा रहा था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये हरकत करने की? आली के इरादे खतरनाक थे। शक तो मुझे पहले ही था कि तुम कोई गिरी हुई हरकत करोगे, मगर मैं खामोश रहा। आली ने दांत पीस कर कहा। जैसे जैसे आली बढ़ रहा था, रिजवान वैसे वैसे पीछे जा रहा था। आखिरकार कमरे की हुदूद खत्म हो गईं। आली, मेरी बात तो सुनो, वो थूक निकल कर बोला। मगर आली ने एक लफ्ज नहीं सुना और थप्पड़ों और घूंसों की बारिश शुरू कर दी। आह आह, रिजवान की आवाजें कमरे में गूंजने लगीं। दिल तो कर रहा है कि तुम्हें जान से मार दूं, मगर मैं कोई तमाशा नहीं चाहता। आली ने उसका गिरेबान पकड़कर उसे झंझोड़ डाला। अगर आइंदा तुम मुझे वदिया के आस पास भी दिखे तो जान से मार दूंगा तुम्हें, समझे तुम? अब दफा हो जाओ यहाँ से, वो उसे धक्का देकर बोला। रिजवान तकलीफ के बावजूद तीर की तरह कमरे से बाहर निकला। आली तेजी से वदिया की तरफ बढ़ा। उसकी हालत गैर हो रही थी। वो मुसलसल हिचकियों से रो रही थी। चलो उठो, शाबाश, अपना हुलिया ठीक करो। वो उसके सर पर हाथ रखकर बोला। भाई, मेरी मेरी कोई गलती नहीं है, मैं तो वो गजरे, मुझे पता है, तुम उठो और अपना हुलिया ठीक करो, शाबाश, इससे पहले कि कोई अंदर आए, ख्वामखाह तमाशा लग जाएगा। चलो उठो। उसने जबरदस्ती उसे उठाया और बाथरूम की तरफ बढ़ा।
तुम ठीक हो? बाहर जाने से पहले आली बोला। जी, उसने सर को जुम्बिश दी। वदिया, यहाँ जो कुछ भी हुआ है उसे मुकम्मल तौर पर फरामोश कर दो। किसी को कानों कान भी खबर नहीं होनी चाहिए कि तुम्हारे साथ क्या हादसा हुआ है। ठीक है? वो दोनों सहन में खड़े थे। आली उसे समझा रहा था। वदिया ने जबरदस्ती उमड़ आने वाले आंसुओं को रगड़ डाला। मैंने जो कहा उसे समझ गई हो ना? ये तुम्हारी बेहतरी के लिए कह रहा हूँ। वो दोबारा बोला। जी भाई, नहीं करूंगी किसी से भी बात। गुड गर्ल, उसके सर पर हाथ रखकर बोला। नायला जो कि चंद लड़कियों के साथ हंसती हुई अंदर आ रही थी, इस तरह दोनों को साथ देखकर उसकी हंसी को ब्रेक लग गया। तुम दोनों यहाँ अकेले? अंदाज काफी चुपता हुआ था। आली ने अपने गले में पहने दुपट्टे को इस तरह सेट किया कि खून के धब्बे पर नजर न पड़े। हाँ, वदिया को चोट लग गई थी, इसीलिए अंदर आए थे, आली ने फौरन जवाब दिया। चलो वदिया, अम्मी बुला रही होंगी, वो वदिया को इशारा करके बोला, जबकि नायला का दिमाग ये बात मानने से इनकारी था। रात को जब वो अपने कमरे में आई तो बार बार उस हादसे को याद करके उसकी रूह कांप जाती। उसने न जाने कितनी बार खुदा का शुक्र अदा किया कि आली भाई सही वक्त पर आ गए, वरना उससे आगे वो कुछ सोच न पाई थी। मेहंदी का फंक्शन उसका बेहतर गुजर गया। उसके बाद उसका सामना रिजवान से नहीं हुआ था, लिहाजा वो थोड़ा मुतमईन थी। आज रुकैया बेगम की खुशी दीदनी थी। सुबह ही से वो बहुत पुरजोश लग रही थी। मेहमानों को नाश्ता वगैरह करवा कर कमरे में आई कि फोन की घंटी बजी। हेलो, अरे जकिया, खैरियत से फोन किया? अरे हाँ, याद है, तुम फिक्र न करो। वहां मुख्तसर बात करके उन्होंने फोन बंद कर दिया। वदिया, ओ वदिया, किधर है तू? उन्होंने उसे वहीं से खड़े खड़े आवाज दी। जी मामी, वो दुपट्टे से हाथ पोंछती आई। मेरे कपड़े वगैरह इस्त्री कर दिए हैं? जी मामी, मैंने कर दिए हैं। अब जरा घर की सफाई भी कर दो, लोगों की वजह से गंदा हो रहा है। जाओ, मैं जरा आराम करूंगी, वो कहकर लेट गईं। वो लाउंज में आई तो वो गंद से भरा पड़ा था। मामू के चाचा और अंकल फारूकी और उनकी फैमिली थी। साथ ही रजिया फुप्पो जो कि उनकी बहन थी वो भी आई थी और उनके साथ उनका बेटा और बहू भी थे। सारे लाउंज में बैठे थे। वकार साहब के ज्यादातर रिश्तेदार इसी शहर में थे, लिहाजा वो ऐन वक्त पर आने वाले थे, जबकि चंद रिश्तेदार शहर से बाहर थे, जिनमें रजिया फुप्पो और फारूकी अंकल आए हुए थे। पहले किचन समेट दूं, फिर आऊंगी इस तरफ। वो उन पर एक नजर डालकर किचन की तरफ बढ़ी। वदिया बाजी, पानी का ग्लास दे दें दादा अबू के लिए। एक छह साला बच्चा उसके दुपट्टे को पकड़ कर बोला। अच्छा उसामा, तुम चलो, मैं ले आती हूँ, वो कहकर ग्लास में पानी डालने लगी। उसामा फारूकी अंकल का पोता था, जो अपनी अम्मी, अब्बू, दादा और छोटी बहन के साथ शिरकत करने आया था। वो ग्लास लेकर आई तो रिदा भाभी बोली, वदिया स्त्री ऊपर है?
जी भाभी, ऊपर है। तुम भी चलो सुनैरा, उन्होंने रसिया फुप्पो की बेटी से कहा। हाँ चलो मैं भी कपड़े इस्त्री कर लूं। सुनैरा भी खड़ी हो गई। भाभी मैं कर देती हूँ कपड़े इस्त्री, वदिया रिदा के हाथ से कपड़े लेकर बोली। अरे रहने दो वदिया, तुम पहले से इतना ढेर सारा काम करती हो, अब हमारे इजाफी बोझ उठाने की जरूरत नहीं। वो उसकी ठोड़ी पकड़कर मुस्कुराई। वकार साहब भी बाहर के काम से फारिग होकर आ गए। सुनैरा और रिदा ऊपर चली गईं। मम्मा मैं भी आऊंगा, उसामा भी पीछे दौड़ा। माशाअल्लाह, अल्लाह इस बच्ची का नसीब अच्छा करे, बहुत ही ज्यादा फर्मा बरदार है, सारे घर का काम अकेले करती है, सारा घर इस नन्ही सी जान ने संभाला है। रजिया बेगम ने उसके जाते ही बोला। हाँ भाई, ये बात माननी पड़ेगी, बेचारी बच्ची कुछ ज्यादा ही काम करती है। फारूकी साहब ने भी तायीद की। भाई बुरा न मानना वकार, लेकिन रुकैया का रवैया कुछ अच्छा नहीं है इसके साथ। वो तो इस बच्ची को बिल्कुल नौकरानी समझती है। अब भी देखो खुद कमरे में आराम कर रही है और इसको काम पर लगाया हुआ है। अरे नहीं आपा, उसकी तबीयत खराब है। वकार साहब खिसियाए और शर्मिंदा शर्मिंदा बोले। अरे रहने दो मियाँ, खुद की तबीयत ठीक नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि सारा काम बच्ची के सर पर डाल दे। भला बंदा एक काम वाली का इंतजाम कर ले, वो तो बच्ची फर्मा बरदार है, वरना मैं देखती कि कौन करती है घोड़ों गधों की तरह काम। उन्होंने दुख से कहा। चलो रहने दो आपा तुम भी। फारूकी साहब ने वकार साहब को शर्मिंदा होते देखा तो बोल पड़े। वैसे वदिया बिल्कुल अपनी माँ जैसी है ना, है ना आपा? अलबत्ता उसकी आंखें खालिद की तरह हैं। उन्होंने बात पलटी। हाँ, कद काट तो माँ पर गया है, उसको देखकर शाहिदा की याद आती है, उसकी परछाई लगती है। रजिया बेगम की आंखें नम हो गईं। उन्हें शाहिदा अजीज जो बहुत थी। वदिया अपने कपड़ों को और ज्वेलरी वगैरह को देख रही थी। नहीं, ये चूड़ियां नहीं ठीक, वो चूड़ियों को सूट पर रखते हुए बोली। अरे हाँ, इसके साथ तो ईद वाले दिन की चूड़ियां अच्छी लगेंगी। वो फौरन चूड़ियों वाले डब्बे की तरफ बढ़ी। उसने वो चूड़ियां निकाल कर सूट पर रखी तो वो बिल्कुल मैचिंग की थीं। अचानक पीछे से मामी आ गई। वदिया? जी मामी, आप मुझे बुला लेती, वो बहुत कम ही उसके कमरे में आती थी। हाँ, मुझे तुमसे बात करनी थी, वो कुछ तसव्वुर से बोली। मैं चाहती हूँ कि शुमाइला के इस्तकबाल के लिए पहले ही कोई घर में रहे। मैं समझी नहीं मामी, वो परेशान हुई। मैं चाहती हूँ कि तुम घर में रहो, एक तो घर का ध्यान रखो, सामान से भरा पूरा घर है, मेहमानों का भी कीमती सामान होगा, इसकी हिफाजत भी तो जरूरी है। और दूसरा ये कि तुम शुमाइला के इस्तकबाल के लिए तैयारी रखना, समझी तुम? वदिया को मामी से इस बात की हरगिज़ उम्मीद नहीं थी कि वो उसे साथ लेकर नहीं जाना चाहती, क्योंकि उनकी दोनों दलीलें बूढ़ी थीं। मेहमानों का सामान कल भी तो घर में था जब वो मेहंदी के लिए गए थे, और रहा शुमाइला का सवाल, तो वो कौन सा पहली दफा आ रही थी। उसका इरादा बना कि वो पहली बार मामी को मना कर दे, फिर कुछ सोचकर खामोश हो गई। जी, वो सिर्फ इतना बोली और अपने आंसुओं को बड़ी सरत से पी लिया।
हम्म ठीक है, अब ऊपर ही रहना, बाहर निकलने की जरूरत नहीं है, वो कहकर निकल गईं, जबकि वो उन्हें जाते देखती रही। एक नजर उसने सूट पर डाली और फिर अचानक उमड़ आने वाले गुस्से पर काबू न रहा तो सूट उठाकर अलमारी में फेंक दिया और चूड़ियां वगैरह भी इसी तरह डब्बों में फेंकी और बिस्तर पर गिर गई। इतना मनहूस समझती है मामी कि अपने बेटे की शादी में नहीं लेकर जाना चाहती। ना चाहते हुए भी वो रोने लगी। अब मैं इतनी भी बच्ची नहीं हूं कि जो समझूं ना, और ये भी जानती हूं कि इसमें खाला का बराबर हाथ होगा, वो खुद से बात करते हुए बोली। काश मेरे माँ बाप होते तो मैं इतनी बेवक़त तो ना होती। ए अल्लाह, तूने उन्हें मुझसे क्यों छीना, क्यों? वो खुदा से शिकवा करना थी। वो न जाने कब से लेटी थी कि बाहर से शोर वगैरह आना शुरू हो गया। सब तैयारी कर रहे थे। वो कमरे की लाइट बुझाए बेड पर औंधे मुंह लेटी हुई थी। उसके दिल को कुछ हो रहा था। हाँ यार, मैं तैयार हूँ, बस निकल रहे हैं आप, पंद्रह मिनट में पहुंच जाएंगे। आली की आवाज आ रही थी, शायद किसी से फोन पर बात कर रहा था। सारे निकल गए हैं? वकार साहब ने रुकैया बेगम से पूछा। जी सारे निकल गए हैं। तुमने ठीक से देखा है ना कि एक दफा मैं भी देख लूं? वकार साहब ऊपर की जानिब बढ़े। नहीं नहीं, मैंने देख लिया है, आपको ऊपर जाने की जरूरत नहीं। रुकैया बेगम उन्हें ऊपर जाता देखकर फौरन बोली। वो जानती थी कि वदिया ऊपर है, अगर वकार साहब जाते वो यकीनन लेकर ही आते। हम्म ठीक है, चलो ताले लगा दूं। वो सदर दरवाजे की तरफ बढ़े। रुकैया बेगम ने शुक्र का सांस लिया। बाहर से ढोल बजने की आवाज आ रही थी और वदिया के अंदर सन्नाटा बढ़ता जा रहा था। किसी को मेरा ख्याल नहीं आया, मामू को भी मेरी कमी महसूस नहीं हुई, उसे सख्त मायूसी थी। हॉल में पहुंचकर रुकैया बेगम पहले ज़किया खाला से मिली। अरे आपा, मुबारक हो तुम्हें। ज़किया बेगम गले मिली। तुम्हें भी मुबारक हो आपा, काम तो कर आई हो ना? सरगोशी में बोली। हम्म, उन्होंने आंखों के इशारे से कहा। शुक्र है खुदा का कि उस मनहूस का साया नहीं होगा इस मुबारक दिन पर। ज़किया बेगम ने खुदा का शुक्र अदा किया। शादी की गहमा गहमी उरूज पर थी। निकाह बस शुरू होने ही वाला था। वली दूल्हा बना बड़ा जच रहा था। वकार साहब ने उसके चेहरे की खुशी देखी तो एक आह भरी। उन्हें कितनी ख्वाहिश थी कि वली की शादी वदिया से हो, मगर उसकी खुशी देखकर उनकी ये ख्वाहिश दिल में ही रह गई। शुरू ही दिन से वली का रवैया वदिया से बेहतर था, इसलिए उनके दिल में ख्वाहिश ने जन्म लिया, जबकि आली का उन्हें पता था कि उसकी वदिया से कभी नहीं बनी थी। वकार साहब वो आवाज की तरफ मुतवज्जा हुए। बहुत बहुत मुबारक हो आपको बेटे की शादी। कोई साहब उनके गले मिले। शुक्रिया बिलाल साहब, आप आए तो। वो उनके पुराने पड़ोसी थे। वकार भाई शर्मिंदा ना करें, कल जरा बेगम की तबीयत खराब थी इसलिए नहीं आया, आज देखें मैं आ गया हूँ। वो वाकई शर्मिंदा लग रहे थे। अरे चलो, तुम मेरी खुशी में शरीक हुए, यही बहुत है।
अच्छा भाई, वो शाहिदा की बेटी आपकी तरफ है ना? उन्होंने वदिया के बारे में दरियाफ्त किया। हाँ भाई, मेरी तरफ है वो वदिया। अच्छा, अब तो बड़ी हो गई होगी। रानिया की हम उम्र है, बचपन में काफी दोस्ती थी दोनों की। अरे हाँ, तुम्हारी छोटी बेटी ना, वो भी आई है। कहाँ है, मिलाओ तो। वकार साहब खुश हो गए। आए, वो उन्हें लेकर मुताल्लिका टेबल पर गए। रानिया बेटा देखो, वकार अंकल तुमसे मिलना चाह रहे हैं। उन्होंने एक शोख चंचल लड़की को मुखातिब किया। अस्सलाम वालेकुम अंकल। रानिया ने खड़े होकर सलाम किया। जीती रहो बेटी, वो मुस्कुराए। अस्सलाम वालेकुम, आप कैसी हैं? वकार साहब ने एक अधेड़ उम्र खातून को सलाम किया। जी भाई, अल्लाह का शुक्र है, आपको मुबारक हो। खातून खुश अखलाकी से बोली। जी शुक्रिया भाभी। बिलाल, तुम्हारा बेटा नहीं आया? वो रानिया से बड़ा था ना? जी भाई, वो दरअसल पढ़ाई के सिलसिले में बैरून मुल्क होता है। बिलाल साहब बोले। अंकल वदिया कहाँ है? मुझे उससे मिलना है। रानिया पुरजोश लहजे में बोली। जरूर बेटा, तुम बैठो, मैं अभी उसे भेजता हूँ। वो उसे कहकर आगे बढ़े। लाख कोशिश के बावजूद उन्हें वदिया नजर नहीं आ रही थी। वो रुकैया बेगम की तरफ बढ़े। वो औरतों में मसरूफ गुफ्तगू थीं। रुकैया, जरा बात सुनना। रुकैया बेगम मुतवज्जा हुई। मैं अभी आई। वो औरतों से माजरत करके उठी। जी, वो उनके मुकाबिल में खड़ी हुई बोली। वदिया नजर नहीं आ रही, तुमने कहीं भेजा तो नहीं है उसे? नहीं, मैंने तो उसे नहीं देखा। एकदम वो कुछ घबरा गईं। वकार साहब ने भवें उचकाईं। उनका लहजा उनके अल्फाज का साथ नहीं दे रहा था। वो उन्हें लेकर गैर महसूस तरीके से एक खाली गोशे में ले आए। वदिया कहाँ है? लोग उसे मिलना चाहते हैं। किस काम से भेजा है तुमने उसे और किसके साथ? वकार साहब के तेवर देखकर वो थोड़ी बदहवास हुई। वो मैंने उसे घर पर रुकने को कहा था। बमुश्किल अल्फाज अदा किए। क्या? एकदम चीखे, फिर इर्द गिर्द निगाह दौड़ाकर आवाज मध्यम की। क्या मतलब है तुम्हारा? तुम उसे घर छोड़ आई हो? उनके लहजे में दबा दबा गुस्सा था। मैं नहीं चाहती कि उस मनहूस के कदम आज इस जगह हों। अब वो कदरे संभली। तुफ है तुम्हारी घटिया सोच पर। तुम उस मासूम बच्ची को ख्वामखा बदनाम कर रही हो और मुझे अंदाजा है कि तुमसे ये किस मोहतरमा ने कहा होगा। उनका गुस्सा किसी तौर कम नहीं हो रहा था। अगर आज मेरे बेटे की शादी ना होती ना तो मैं तुम्हारा दिमाग आज ही दुरुस्त कर देता और उस मोहतरमा का भी जिसने तुम्हारे कान भरे हैं। वो कहकर चले गए। ओह, ज्यादा ही चहीदे बने फिरते हैं उस मनहूस के। उन्होंने चारों जानिब नजरें दौड़ाईं और अकड़ी गर्दन से चलती हुई स्टेज पर पहुंच गईं। नायला ने न जाने कितनी मेहनत से आली को अकेला पकड़ा था। अरे दूल्हे के भाई, क्या है आज जो तुम नजर नहीं मिला रहे? नायला ने मुस्कुराकर कहा। आली ने उसके हुलिये पर गहरी निगाह डाली। नीले रंग का सूट पहने, बालों को कंधों पर फैलाए, डार्क मेकअप और बेतहाशा ज्वेलरी में वो उसे बिल्कुल मुतासर कुन नहीं लगी। लिहाजा वो बिना मरूब हुए बोला, हाँ, क्योंकि दूल्हे के भाई को लाखों काम होते हैं। लहजा बेलचक था। वो उसे किसी तौर पर बढ़ावा नहीं देना चाहता था।
आली यार मेरी बात सुनो। वकार साहब नायला को नजरअंदाज करके आली को लेकर एक तरफ हो गए। वकार साहब के चेहरे पर परेशानी और गुस्सा देखकर वो तशवीश से बोला, अबू खैरियत है ना, कोई मसला? उन्होंने एक नजर स्टेज पर डाली। निकाह शुरू हो चुका था। यार घर जाओ और वदिया को लेकर आओ। अबू, वदिया घर पर क्या कर रही है? वो यहीं होगी। नहीं बेटा, वो यहाँ नहीं है। तुम्हारी माँ उसे घर अकेला छोड़ आई है। न जाने बच्ची पर क्या बीत रही होगी। वो उसको अकेला सोचकर परेशान हो गए। व्हाट? अम्मी उसे अकेला छोड़ आई? आली को रुकैया बेगम से इस हद तक जाने की उम्मीद न थी। हाँ यार जा और ले आ, मुझे स्टेज पर जाना है, उधर होना जरूरी है मेरा। मगर अबू निकाह शुरू हो चुका है। आली निकाह छोड़ना नहीं चाहता था। बेटा जरूरी है, मैं किसी और को भेज देता, मगर मैं बात फैलाना नहीं चाहता। पर्दा पड़ा है तो पड़ा रहने दो, दस मिनट का फासला है, बस तुम जाओ। वो उसे चाबियां देते हुए बोले। जी अब्बू। उसका मुंह लटक गया। एक ही भाई और उसका निकाह। वो सर झटक कर बढ़ा। वो कमरे से निकली, मरे मरे कदमों से नीचे आई। रो रो कर उसका सर भारी हो रहा था और आंखें लाल हो रही थीं। सुनसान घर था, घर में हू का आलम था। सिर्फ घड़ी की टिक टिक लाउंज में सुनाई दे रही थी। घड़ी पर नजर डाली तो तकरीबन साढ़े दस का टाइम हो रहा था। वो पहली दफा यूं पूरे घर में अकेली थी। उसे खाली घर में खौफ महसूस होने लगा। उसने आहिस्तगी से कदम बढ़ाया, सदर दरवाजे के हैंडल को घुमाया और इत्मीनान किया कि वो बंद है। फिर जाकर दुखते दिल के साथ सोफे पर जा बैठी। घर वालों को गए तकरीबन घंटा हो गया था। उसने ध्यान बटाने को टीवी ऑन किया, मगर बुरी किस्मत के केबल की लाइट भी गई हुई थी। वो सोफे पर बैठकर कुछ सोचने लगी। बाहर की आमद आमद थी, लिहाजा मौसम रात में ठंडा रहता था। वो पांव सुकेड़ कर घुटनों में सर दिए बैठी थी। अभी उसे बैठे ज्यादा देर नहीं हुई थी कि बाहर से खटपट की आवाज आई। उछलकर उसका दिल हलक में आ गया। दिल की धड़कन तेज हो गई। बाहर कोई था। वो खौफ के मारे और सुकड़ गई। अचानक लाइट चली गई। उसकी खौफ के मारे चीख निकल गई। दरवाजा खुलने की आवाज आई। कोई कौन है? वदिया की डरी हुई आवाज आई। वदिया कहाँ हो तुम? मैं हूँ आली। आली भाई? उसने जैसे तस्दीक चाही। हाँ भाई, और कौन? वो चिढ़ गया। मैं लाउंज में हूँ। अंदर खूब अंधेरा था। हाथ को हाथ सुझाई नहीं दे रहा था। इमरजेंसी लाइट नहीं है क्या? वो वहीं खड़े खड़े बोला। है, ड्राइंग रूम में। वदिया की आवाज आई। अभी वो हाथों से टटोलता हुआ आगे बढ़ रहा था कि लाइट आ गई। शुक्र खुदा का। वो मुड़ा और अंदर आया। वदिया उसे सोफे के कोने में दुबकी मिली। आंसू अब भी गाल पर थे। चलो उठो, तैयार हो जाओ, पांच मिनट में मेरे साथ चलो। वो उसके करीब आकर बोला। मैंने नहीं जाना, वो मुंह बसूर कर बोली।
देखो मेरा बहस का मूड नहीं है, भाई का निकाह हो रहा है, मेरा दिमाग मत खराब करो। अब्बू ने कहा था तो लेने आया हूँ, अब वक्त पर बात ना करो और चलो उठो। वो उंगली से तंबी करके बोला, जबकि माथे पर जाल था शिकनों का। उसका जरा दिल नहीं कर रहा था, मगर आली के तेवर ठीक नहीं थे, सो वो उठ गई। बेदिली से अलमारी से वैसे ही कपड़े निकाल कर पहने, चुटिया बनाई, सैंडल पहनी और आ गई। आली जो पहले ही निकाह मिस होने पर गुस्सा हो रहा था, उसका हुलिया देखकर उसका दिमाग ही घूम गया। किसी सोग में नहीं जा रही हो तुम, ढंग से तैयार हो, ज्यादा ही हमदर्दियां समेटने का शौक है तुम्हें। वो उसके हुलिये पर चोट कर गया। मैं तैयार हूँ, बस चलें। वो नीचे उतरी। आली ने गुस्से से मुट्ठियां भींच लीं। वो आगे बढ़ा, उसका बाजू पकड़ा और ऊपर ले आया। उसके कमरे में लाकर उसे ढकेला और गुस्से से बोला, जल्दी से लेपा थोपी करो, मेरे पास तुम्हारी तरह बेकार का वक्त नहीं है। वो गुस्से से फट पड़ा। इतना अहम फंक्शन, ऊपर से तुम्हारा नखरा। वो हंकारा। वदिया बीबी, अपना ये नखरा किसी और वक्त के लिए उठा रखो, फिल वक्त तैयार हो और चलो। वो वहीं खड़ा हो गया। उसके अजाइम भांप कर उसने जल्दी से डब्बे से उल्टी सीधी चूड़ियां पहनी, हल्की सी लिपस्टिक लगाई, आंखों में काजल डाला और इयरिंग पहन लिए। चलें, वो धीमी आवाज में बोली। हम्म चलो। वो भी आगे बढ़ गया। जब वो हॉल में पहुंचे तो निकाह हो चुका था, बल्कि शुमाइला भी अब वली के साथ स्टेज पर थी। आली उसे छोड़कर चला गया। अभी वो खड़ी ही थी कि खाना लग गया। वो अंदर बढ़ी। अरे वदिया तुम आ गई? एकदम मामू आ गए। जी, वो सर झुका गई। बेटा मुझे माफ कर दो, अगर मुझे पहले पता होता ना। रहने दे मामू, ये वक्त इन बातों का नहीं। वो बात काट गई। हम्म ठीक कह रही हो, चलो आओ। वो उसे लेकर आगे बढ़ गए। रुकैया बेगम की नजर वकार के हमरा वदिया पर पड़ी तो हलक तक कड़वा हो गया। चलो जो भी है, ये मनहूस निकाह के वक्त तो मौजूद नहीं थी, साथ ही उन्हें इत्मीनान भी था कि वो कामयाब रही थीं। घर लौटकर वकार साहब गुस्से के मारे सीधा अपने कमरे में चले गए और रुकैया बेगम नई दुल्हन की आमद पर सदक़ेबारी हो रही थीं। सारी रस्मों वगैरह से फारिग होकर वो कमरे में आई। उन्हें यकीन था कि अब तक वो सो चुके होंगे, मगर उनका यह ख्याल गलत साबित हुआ क्योंकि वो गुस्से से टहल रहे थे। आइए बेगम साहबा, वो तंजन बोले। चंद लम्हों के लिए वो बदहवास हुई मगर संभल गईं। तुमने जो हरकत आज की है ना, मैं उसे कभी माफ नहीं करूंगा। वो गुस्से से बोले। मैंने जो कुछ भी किया है अपने बेटे की बेहतरी के लिए किया है। वो बेड पर बैठकर चूड़ियां उतारने लगी। बेहतरी? इसे तुम बेहतरी कहती हो? यकीनन उस ज़किया के कहने पर ही तुमने ये हरकत की होगी। अरे उस मासूम ने तुम्हारा बिगाड़ा क्या है? आखिर उनकी आवाज बुलंद हो गई। रुकैया बेगम ने नजर उठाकर देखा मगर बोली कुछ नहीं। अगर घर में मेहमानों का ख्याल ना होता ना तो तुम्हारा दिमाग दुरुस्त करके रख देता। वो कहकर गुस्से से बाहर निकल गए। रुकैया बेगम ने सुख का सांस लिया।
रात के तीन बजे वो बाहर से अपना गुस्सा ठंडा करके आ रहा था। उसे अपने इकलौते भाई के निकाह का फंक्शन मिस होने पर गुस्सा था। वो अपने कमरे के करीब ही पहुंचा था कि वदिया अपने कमरे से निकली। उस पर नजर पड़ते ही उसका गुस्सा जो बर्फ हुआ था फिर से आग हो गया। अब्बू की चही थी, इसका बड़ा ख्याल है, इसे लेने भेज दिया। और मैडम साहबा तैयार होने में नहीं आ रही थी। वो बड़बड़ाता हुआ कमरे में दाखिल हुआ और चाबी साइड टेबल पर रखकर कपड़े तब्दील करने बाथरूम में घुस गया। वो चेंज करके आया तो वदिया दूध का ग्लास रख कर जा रही थी। मुझे नहीं पीना, ले जाओ। वो गुस्से से बिस्तर पर बैठ गया। वो अनसुनी करके निकलने लगी कि वो फिर शुरू हो गया। आज तुम्हारी वजह से मैंने अपने भाई का निकाह छोड़ा है, सिर्फ तुम्हारी वजह से। वो दांत पीस कर बोला। पता नहीं अब्बू को क्या था, अगर किसी और को भेज देते कम अज कम अपने भाई के निकाह में मैं शरीक तो होता, पर नहीं, उन्हें तो जैसे शौक है मुझ पर तुम्हें फौकियत देने का। वो फुंकारा। गुस्सा तो वदिया को भी बहुत था। आज ज़किया खाला ने उसे भरी महफिल में जलील करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। ऊपर से मामी ने भी मामू का गुस्सा भी उसी पर निकाला था, लिहाजा वो तेजी से पलटी। तो नहीं आते? मैंने भी कोई तार भेजकर मामू को नहीं कहा था कि आली को भेज दें। मैं मरी नहीं जा रही थी वली भाई की शादी में शिरकत के लिए। समझ क्या रखा है मुझे, जिसे देखो चढ़ दौड़ता है मुझ पर। वो गुस्से से फट पड़ी और गुस्से में उसे भाई भी नहीं कहा, जबकि आली अभी तक खाली दरवाजे को घूर रहा था जहां से अभी अभी वो निकली थी। सुबह हुई तो शुमाइला के घर से नाश्ता लेकर नायला और रिजवान आए। उनके साथ उनकी कोई कजन भी थी। वदिया मेज पर जल्दी से नाश्ता लगाओ, दुल्हन सबके साथ नाश्ता करेगी। मामी ने शुमाइला की अम्मी के घर से आया नाश्ता उसे थमाते हुए हिदायत दी। अरे वाह, कितनी प्यारी लग रही हो, नायला ने शुमाइला से गले मिलते हुए कहा। एक ही रात में क्या जादू कर दिया है वली भाई कि ये गुलाब की तरह खिल गई। नायला ने बेतकल्लुफी से सबके दरमियान बैठे वली को छेड़ा। वो बस छेप कर मुस्कुरा दिया, जबकि वकार साहब की तेवरी पर बल पड़े और शुमाइला तो शर्म से दोहरी हुई जा रही थी। आली कहाँ है? नायला ने शुमाइला के कान में चुपके से पूछा। ऊपर होगा कमरे में, अभी नीचे नहीं आया वो, आहिस्तगी से बोली। तो फिर मैं उसे नीचे लाती हूँ, वो तुनक कर बोली और गैर महसूस तरीके से सबके दरमियान से उठ गई। आली को महसूस हुआ कि कोई उसके बालों को सहला रहा है। पहले उसे लगा शायद वहम है। जब तेज खुशबू उसके नतनों से टकराई तो उसने कसमसा कर आंखें खोली। नायला को अपने ऊपर झुके पाकर वो बिजली की तेजी से उठा। तुम? उसने चादर ऊपर तक ले ली। जी हम कब से आपकी राह देख रहे हैं कि कब आप आएं और कब नाश्ता करें। वो दुपट्टे को दुरुस्त करते हुए मुस्कुरा कर बोली। जहां तक मेरा ख्याल है तो दुल्हन के घर वाले दुल्हन के लिए नाश्ता लाते हैं, ना कि दुल्हन के देवर के लिए। वो तंजन मुस्कुरा कर बोला।
जी बिल्कुल लाते हैं, मगर हम तो खास आपके लिए लाए हैं। अदाएं दिल रिझाने वाली थीं। आप रहने दें, बड़ी मेहरबानी, मेरा नाश्ते का मूड नहीं, अब आप जा सकती हैं। उसने लाल झंडी दिखाई। उसी वक्त वदिया ने नॉक किया, आपको बुला रहे हैं नीचे। वदिया ने आकर एक तेज निगाह डाली दोनों पर और पलट गई। आप जल्दी आइए, आपका इंतजार रहेगा, वो कहकर उठी, जबकि आली ने सिर्फ मुस्कुराने पर इक्तिफा किया। शादी के हंगामों से फारिग हुई तो उसे ख्याल आया कि दादा जान ने कहा था कि वो उससे मिलना चाहते हैं, उनकी तबीयत कुछ ठीक नहीं रहती थी। आ जाएंगे ना मामू तो कहूंगी कि मुझे चंद दिन के लिए दादा के यहाँ जाने दें। वो सोच रही थी कि शुमाइला आ गई। वदिया जल्दी खाना पकाओ, आज वली जल्दी आएंगे, और हाँ आज सलाद भी बनाना, वो हुक्म देकर चली गई। मामी क्या कम थी, अब ये बेगम साहिबा भी रोब डालने लगी हैं, उसने बेबसी से सोचा। शाम को उसने मामू से बात की। हाँ बेटा चली जाना, एक दो दिन में मैं खुद तुम्हें छोड़कर आऊंगा, ठीक है? वो पिछले सहन में आई तो मशीन पर नजर डाली। वो कपड़ों से उबल रही थी। कल मशीन भी लगानी है, वो उकताहट से बोली और पलट आई। रात के खाने पर अक्सर ही वली और शुमाइला नहीं होते थे, उनकी दावतों का सिलसिला जारी था। अम्मी आप किधर हैं? आली खुशी से चिल्ला रहा था। क्या हुआ है? वो घबराई हुई आई। अम्मी मैं सीएसएस के इम्तिहान में कामयाब हो गया हूँ, मेरी सातवीं पोजीशन आई है। वो दीवाना हुआ जा रहा था। अरे मुबारक हो बेटा, उन्होंने खुशी से माथा चूमा। ए वदिया किधर है तू? घर में कुछ है मीठा खाने को तो ले आ, मैं अपने बेटे का मुंह मीठा करवाऊं। वो लाउंज से चिल्लाई। वो प्लेट में जलेबियां लेकर आई जो कल शुमाइला ने फरमाइश करके मंगवाई थी। उसे ना कोई खुशी थी ना दुख। उसे दरअसल आली से कोई सरोकार नहीं था। वो चुप करके पलट गई। अरे कहाँ जा रही है तू? वो उसे जाता देख कर बोली। आज सब कुछ मेरे चंदा की मर्जी का बनेगा, समझी? जी, वो मुख्तसर कहकर चली गई। क्या हुआ खाला, बड़ी खुश लग रही हैं? शुमाइला भी नीचे आई। उसके गीले खुले बाल बता रहे थे कि वो अभी नहा कर आई है। अरे आली सीएसएस में कामयाब हो गया है, रुकैया बेगम ने खुशी से आली की तरफ इशारा करके बताया। अरे वाह, मुबारक हो आली, शुमाइला ने खुले दिल से मुबारकबाद दी। थैंक्स भाभी, वो मशकूर हुआ। भाई ट्रीट तो बनती है हम सब की, वो जलेबी खाते हुए बोली। हाँ बिल्कुल, इतनी बड़ी खुशी है, जब चाहे तब दूंगा। आज वो बहुत फराख दिल हो रहा था। तो फिर ठीक है, अभी नायला और रिजवान को कहती हूँ कि आ जाएं, फिर शाम को वली भी आ जाएंगे तो सारे मिलकर चलेंगे कहीं। वो खुद ही प्रोग्राम सेट करके बोली। शाम को उनके घर में खुशी का समा बंध गया। वकार साहब खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। वली ने भी मुबारकबाद दी और सकिया खाला और उनके अहलो अयाल भी तशरीफ फरमा थे। एक बस वदिया ही थी जो बिल्कुल सपाट चेहरा लिए बस काम कर रही थी। ए है, इस मनहूस को देखो, इतनी खुशी के माहौल में क्या रोनी सूरत लेकर फिर रही है।
ज़किया खाला ने सबके दरमियान बैठे तबसरा किया। इसे क्यों खुशी होने लगी? इतनी बड़ी बात की? इसे तो बस रंग में भंग डालना आता है। शुमाइला ने भी हिस्सा लिया। वो ट्रे लेकर आई और ग्लास ट्रे में रखने लगी। उसके अंदाज और अतवार से ऐसा लग रहा था जैसे किसी और के बारे में बात हो रही हो। आली ने एक शाकी नजर डाली, फिर नायला उसे मुतवज्जा करने में कामयाब रही। हाँ तो बरखुरदार, आगे क्या करने का इरादा है? वो सुबह नीचे आया तो वकार साहब ने पूछा। अबू काफी फील्ड्स हैं मेरे सामने, मगर मेरा इरादा पुलिस फोर्स ज्वाइन करने का है। उसने चाय का कप लिया। हम्म, जबरदस्त इरादा है, वली ने तायीद की। मुझे तुम पर और तुम्हारी सोच पर फख्र हो रहा है कि तुमने एक बहुत बेहतर फील्ड चुनी है, मगर ये कोई अच्छी चीज तो नहीं है। आए दिन पुलिस वाले मरते हैं और लोगों में भी वो उतने ही बदनाम हैं। तुम रहने दो उसे, कुछ और कर लो। रुकैया बेगम को उसका फैसला कुछ खास पसंद न आया। अम्मी कैसी बात कर रही हैं, पुलिस तो लोगों की जानो माल की मुहाफिज होती है, मुआशरे को गंदगी से पाक करने की जामिन। और आए दिन जो पुलिस वाले अपनी कीमती जानों का नजराना पेश करते हैं, इसी वजह से आम आदमी सुकून से रह रहा है। वो तहम्मुल से बोला। वकार साहब ने एक भरपूर फख्र की निगाह अपने लख्ते जिगर पर डाली। वली ने भी कंधा थपथपा कर दाद दी, जबकि टेबल पर चाय रखती वदिया ने उसे देखा जैसे यकीन न हो कि अभी चंद सानिये पहले अदा होने वाले अल्फाज आली के मुंह से निकले हैं। हाँ और क्या खाला, अच्छी भली नौकरी होती है पुलिस की और ऊपर की कमाई अलग, मौज ही मौज है। शुमाइला ने अपनी सोच के मुताबिक बात की। वकार साहब ने एक तासुफ भरी निगाह डाली, जबकि वली बाप की निगाह भांप कर शर्मिंदा हो गया। वदिया की हंसी निकल गई। उसे छुपाने के लिए वो तेजी से किचन की तरफ बढ़ी। बेटा अब तुम आ गई हो तो तुम भी वदिया के साथ घर के कामों में हाथ बटाया करो। अब तुम्हारी मामी से ज्यादा काम नहीं होता, ठीक है? वकार साहब ने बात पलटी। वो कुछ दिनों से नोट कर रहे थे कि शुमाइला बीबी बैठकर खाने वालों में से थी और उस बेचारी पर एक और बोझ डाल दिया गया था। जी खालू, क्यों नहीं? उसने मसनूई मुस्कुराहट लबों पर सजाई, जबकि चाय का घूंट उसे कड़वा महसूस हुआ। वदिया, वदिया बेटा, मामू आज ऑफिस से जल्दी आ गए थे और आते ही उसे पुकारने लगे। वो अभी काम से फारिग होकर कमरे में आई थी, सो दोबारा नीचे दौड़ी। जी मामू, वो तेजी से सीढ़ियां उतरती आई। बेटा एक बुरी खबर है तुम्हारे लिए, उन्होंने कहा। क्या हुआ मामू? वो परेशान हुई। बेटा तुम्हारे दादा का इंतकाल हो गया है। मुझे तुम्हारे चाचा का फोन आया था, शायद घर का फोन खराब है इसलिए। वदिया को शौक लगा। अभी उसे दादा से मिले वक्त ही कितना हुआ था, शायद चंद महीने, और ये रिश्ता भी खुदा ने छीन लिया। हौसला करो बेटा, मामू ने सर पर हाथ रखा। चलो तैयार हो जाओ, हमें चलना है, उन्होंने कहा। वो मुर्दा कदमों से लौटी।
क्या हुआ है वकार, आप जल्दी आ गए हैं आज ऑफिस से? रुकैया बेगम कमरे से निकली, शायद वो सो रही थीं। हाँ, वो वदिया के दादा का इंतकाल हो गया है, उन्होंने कहा और कमरे में गए। ओह, ये तो होना ही था, वदिया ने जो उनकी जिंदगी में कदम रखा था, आखिर को मनहूस कदम वाली तो है वो। वो कहकर दोबारा कमरे में चली गईं। दादा के घर का फासला तकरीबन दो घंटे का था। उनका घर शहर से बाहर था। ये कोई गांव था, उसे मालूम नहीं था कि कौन सा है। वो वक्फे वक्फे से आंसू साफ कर रही थी। वहां पहुंची तो जनाजा ले जाया जा चुका था। घर में खवातीन थीं, वो किसी को भी नहीं जानती थी। एक अधेड़ उम्र औरत उनकी तरफ आई। तू खालिद दी कुड़ी है? वो पहचानने की कोशिश कर रही थी शायद। हम्म, उसने सर हिला दिया। हाय बच्ची, अब्बा तैनू किन्ना याद कर दे पई सी। वो उसे गले लगा कर बोली तो वो दादा से ना मिलने पर और भी दुखी हो गई। जब रो रो कर दोनों का दिल हल्का हुआ तो उन्होंने तारुफ करवाया। मैं तेरी ताई हाँ, चल आ तैनू मिलावा सब नालों। वो लेकर उसे दूसरे कमरे में आई। उसे देखते ही सब मुतवज्जा हो गए। उसके लिए सारी शक्लें यकसर अजनबी थीं। वो सिर्फ हैरान नजरों से देख रही थी। एक खालिद दी कुड़ी है, ताई ने बुलंद आवाज में सबसे उसका तारुफ करवाया। सभी की नजरों में हैरानी थी। सारे उसे पहली बार देख रहे थे। ताई उसे लेकर बढ़ी और सबसे मिलवाया। आज पहली बार वो अपने दधियाल से मिली थी। उसके दो ताया थे और एक चाचा थे। सब ही शादीशुदा थे, बल्कि दोनों ताया और दादा नाना भी थे, जबकि चाचा के बच्चे भी शादीशुदा थे। उसकी सिर्फ दो फुप्पियां थीं, वो भी दादी नानी बन चुकी थीं। उसकी ताई के अलावा उसे कोई भी ठीक तरह न मिला। उसे अजीब हैरानी हुई, हालांकि उन्हें तो ज्यादा खुश होना चाहिए था कि वो उनके भाई की आखिरी निशानी थी, मगर यहाँ तो मामला ही उलट था। अलबत्ता फुप्पियों ने फिर ठीक मुंह बात कर ली, मगर दूसरी ताई चाची ने सलाम का बस जवाब ही दिया था और बस ताया और चाचा का भी यही हाल था और उनके बच्चों का भी। वापसी पर वो और भी निढाल हो गई। मामू को भी वहां के लोगों के रवैयों की कुछ समझ नहीं आई। अजीब सर्द मेहरी थी उनके रवैयों में। आली ने पुलिस फोर्स ज्वाइन कर ली थी। वो चूंकि सीएसएस करके आया था, लिहाजा उसे सीधा एएसपी बनाया गया था। आज उसका पहला दिन था। वो बहुत पुरजोश था और खूब तैयार होकर आया था। दादा को गुजरे दस दिन होने को आए थे, मगर उसका गम अभी भी ताजा था। उसके पास प्यार के रिश्ते थे ही कितने, महज चंद रिश्ते उसके पास, उसमें भी कमी होती जा रही थी। वो चूंकि लेट उठी थी, लिहाजा वो चाय का कप लेकर किचन से निकली थी कि नजर आली पर पड़ी, जो यूनिफॉर्म के कफों को बंद करते हुए उतर रहा था। चेहरे पर फखरिया मुस्कुराहट थी, जैसे मकसद पा लेने के बाद होती है। आज उसका मूड जरूरत से ज्यादा खुशगवार था। वदिया लाशऊरी तौर पर खड़े होकर उसे देखने लगी। वो भी गैर मामूली तौर पर उसे देखकर मुस्कुराया। चंद कदमों का फासला जो दोनों के दरमियान था, उसे आली ने उबूर किया और उसके मुकाबिल आकर खड़ा हो गया।
आज इस यूनिफॉर्म में अच्छा लग रहा हूं ना? वो मुस्कुरा कर बोला। छह फुट से निकलता कद, कुशादा सीना, रोशनी से भरपूर आंखें, वो वाकई इस वर्दी के काबिल लग रहा था। हम्म, अच्छे लग रहे हैं। वो यूं ही लाशऊरी तौर पर एक तफसीली नजर डालकर बोली। थैंक्स, वो कहकर निकल गया। वो एकदम चौंकी। थैंक्स क्यों कह रहे थे आली भाई? क्या मैंने उन्हें कुछ कहा है? वो खुद से सवाल करके बोली। मैं तो चुप थी। वो बड़बड़ाई, फिर शाने उचका कर निकल गई। खालू, आपसे मिलने कोई वकील आए हैं, शुमाइला ने कमरे में झांक कर कहा। वकील? कौन से? मैंने तो कभी किसी वकील से अलग सलग नहीं रखी है। फिर चलो मैं आ रहा हूँ, वो उससे कहकर निकले। वकार साहब, सामने बैठा शख्स एकदम खड़ा हो गया। शायद वो मतलूबा शख्स को जान लेना चाहता था। जी मैं ही वकार हूँ। उन्होंने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। मैं सिकंदर साहब का वकील हूँ, उसने तारुफ करवाया। ओह, उन्होंने लफ्ज खींच कर अदा किया। कहिए मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? क्या वदिया खालिद आपके पास है? उसने गुफ्तगू का आगाज किया। जी, जवाब मुख्तसर था। दरअसल मैं सिकंदर हयात की वसीयत के मुताबिक वदिया का हिस्सा जो कि उनके वालिद का था अब उनका हुआ है, उसी के सिलसिले में आया हूँ। इतने में शुमाइला चाय ले आई। जैसे ही उसके कानों में हिस्से वाली बात पड़ी उसके कान खड़े हो गए। बज़ाहिर वो चाय सर्व करके निकल गई, लेकिन बाहर दरवाजे की ओर से सुनगुन लेने लगी। सिकंदर साहब ने अपनी गांव की सारी जायदाद अपने बेटों और बेटियों में तकसीम कर दी है। उनकी जायदाद का एक छोटा हिस्सा, चंद एकड़ जमीन जो है वो यहीं शहर के पास है, वो उन्होंने वदिया के नाम कर दी थी। ठीक है, सिलसिले में मैं क्या कर सकता हूँ? वकार साहब तहम्मुल से बोले। देखिए वकार साहब, मैंने सिकंदर साहब की वसीयत के मुताबिक उनके तमाम हिस्से उनकी औलाद में तकसीम कर दिए हैं और ये फाइल, इसमें वदिया का हिस्सा है। उन्होंने फाइल वकार साहब की तरफ बढ़ाई। दरअसल वो ठहरे। जी क्या कोई परेशानी है? वकार साहब को पहली बार तशवीश हुई, जबकि बाहर खड़ी शुमाइला का सारा वजूद कान बन गया था। जी अभी वदिया कंवारी है, लिहाजा सारी जमीन उसी के पास रहेगी। जहां वो जमीन है वहां करीब ही एक प्राइवेट एयरपोर्ट बन गया है, जिससे उसकी कीमत लाखों में हो गई है और बहुत जल्द वो करोड़ों में भी हो सकती है। वो आहिस्ता आहिस्ता मुद्दा बयान कर रहे थे, जबकि वकार साहब बड़े गौर से सुन रहे थे। ये बात सिकंदर साहब की औलाद को खटक रही है, चूंकि उनके हिस्से में जो जमीन आई है उसकी कीमत उस जमीन के मुकाबले में बहुत ही कम है। वसीयत के मुताबिक अगर वदिया खुदा न ख्वास्ता कुंवारे होते मर जाती है तो वो जमीन बेच दी जाएगी और तमाम रकम तमाम औलाद में यकसां तकसीम होगी, और अगर वदिया की शादी हो जाती है तो फिर इस जमीन पर उसके शौहर का हक होगा। मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि आप वदिया का ख्याल ज्यादा रखें। आप मुझे काफी समझदार इंसान मालूम होते हैं। सूरत हाल आपके सामने है। उन्होंने इशारतन कहा। जी बड़ी मेहरबानी आपकी।
आपने खुद आकर तमाम सूरत हाल से आगाह किया। वैसे उसके ददियाल से हमें कोई ऐसा खतरा महसूस नहीं हुआ। मुझे उम्मीद है कि ये एक वक्ती जज्बा होगा। उन्होंने इतने सालों से उसका नहीं पूछा और शायद अभी भूल गए हैं। आगे खुदा की जात बेहतर करेगी। वो वाकई वकील साहब के मशकूर थे, जबकि बाहर खड़ी शुमाइला के वहम गुमान में न था कि ये चुहिया लाखों की जायदाद की वारिस है। उसका दिमाग तेजी से ताने बाने बुनने लगा। वली, आज आप मुझे अम्मी के यहाँ छोड़ आइएगा और वापसी पर लेते जाइएगा। भला वो इतनी बड़ी खबर कैसे ना अपनी माँ बहन को बताती? जी बेगम साहब, जैसा आप कहें। वो उसकी ठोड़ी को छू कर बोला। जवाबन एक भरपूर मुस्कुराहट से शुमाइला ने नवाजा। अम्मा देखो शुमाइला आई है। नायला ने जैसे ही उसे देखा वैसे ही हाँक लगाई। अरे तू इतनी सुबह, खैरियत है ना? जकिया बेगम उसे इतनी सुबह सामने देखकर परेशान हुई। हाँ अम्मा खैरियत है, बस तुम दोनों इधर आओ, एक बहुत बड़ी खबर देनी है। वो तखत पर बैठ कर बोली। क्या हुआ, खैरियत है ना? कहीं आली की बात तो पक्की नहीं हो गई? नायला को अपनी फिक्र हुई। अरे नहीं, उससे बहुत बड़ी खबर है, वो राजदाराना लहजे में बोली। अम्मा वो है ना बदिया? आ हाँ, उस मनहूस ने क्या किया? जकिया बेगम ने बात काट दी। अम्मा पूरी बात तो सुन लो। शुमाइला चिढ़ गई। अम्मा बोलने दो इसको, पहले ही अपनी हाँकने लगती हो। नायला बदमजा हुई। अम्मा उस चुहिया के दादा उसके नाम जमीन लगा गया है जिसकी कीमत लाखों करोड़ों की है, जिसकी वो अकेली वारिस है। उसने जैसे धमाका किया। क्या वो चुहिया लाखों की वारिस? जकिया बेगम की आंखें फैल गईं। तुझे किसने बताया? नायला बेचैन हो गई। कल वकील आया था, खालू से बड़ी तफसील से बात की। उसने कहा है कि वदिया की शादी के बाद वो जमीन का मालिक उसका शौहर हो सकता है। उसने मतलब की बात बताई है। कहीं आपा को पता है इसका? उन्हें फिक्र हुई। जहां तक मेरा ख्याल है ना तो खाला को या किसी को कुछ नहीं पता सिवाय खालू के, क्योंकि किसी के मुंह से जिक्र नहीं सुना मैंने। शुमाइला सोचते हुए बोली। अगर खाला को पता चला ना तो यकीनन वो आली का रिश्ता तय कर देंगी। नायला को नई परेशानी लग गई। अरे नहीं करेगी, मैंने उसके दिल में वदिया के मनहूस होने का डर इतना बिठा दिया है कि वो सोच भी नहीं सकती। मैंने वकार साहब का प्यार देखा था बचपन ही से उसके लिए, इसलिए आपा को बातें सुना सुना कर उसके लिए नफरत पैदा कर दी है, वरना आज वो वली की बीवी होती। उन्होंने फखर से कारनामा बताया। अरे रहने दो अम्मा तुम, जब पैसा दिखता है ना तो बड़े बड़े सब भूल जाते हैं। नायला ने बात काटी। सही कह रही है ये अम्मा, शुमाइला ने साथ दिया। तो फिर? उन्होंने पूछा। अम्मा मेरा ख्याल है तुम उस निखट्टू रिजवान का रिश्ता डाल दो, खाला को ऐसे जताओ जैसे उस चुहिया पर एहसान कर रही हो अपने होनहार बेटे के लिए मांग कर। इसमें हमारा फायदा ही फायदा है।
वो कैसे? जकिया बेगम बोली, देखो, अव्वल तो तुम्हारे बेटे को कोई अपनी बेटी देगा नहीं। उसने सच्चाई बयान की, जिससे उनका मुंह कड़वा हो गया। करता कराता है नहीं ये कुछ सिवाय लड़कियां ताड़ने के। इसका रिश्ता भी हो जाएगा, पैसे के साथ साथ जर खरीद गुलाम टाइप नौकरानी भी आ जाएगी, जो न सिर्फ गूंगी होगी बल्कि बहरी भी हो जाएगी। और तीसरा, नायला का रास्ता भी बिल्कुल साफ हो जाएगा। उसने रात भर सोच सोच कर जो प्लानिंग की थी उसे दोनों के गोश गुजार किया। वाह शुमाइला, क्या दिमाग है तेरा, तूने साबित कर दिया कि तू मेरी बेटी है। ज़किया बेगम ने फखर से उसका माथा चूम लिया। हाँ भाई, बड़ा जबरदस्त प्लान है आपा का, नायला भी फखर से बोली। अब बस जरा देर न करना, कल ही आ जाना, ठीक है? उसने तंबीह की। तू फिक्र ही ना कर, हम आए के आए, ज़किया बेगम ने हाथ नचा कर कहा। अरे वदिया, तुम्हारा रिजल्ट कब है? आली ने नाश्ते की मेज पर पूछा। इन्हें कब से दिलचस्पी हो गई मेरे रिजल्ट में? वदिया ने चिढ़ कर सोचा। नाश्ते की मेज पर बस वो दोनों थे। वकार साहब और वली जा चुके थे। शुमाइला भी नाश्ता करके अपने कमरे में चली गई थी और रुकैया बेगम आराम कर रही थी। कुछ पूछा है मैंने? वो उसकी खामोशी से झुंझला गया। पंद्रह को है। वो हनूस प्लेट को घूर रही थी, जबकि वो उसे घूरने में मसरूफ था। वो काम करके फारिग होकर नाश्ता कर रही थी। चुटिया से निकलते बाल चेहरे पर आ गए। पसीने की बूंदें गले और माथे पर रक्स कर रही थीं, जबकि वो प्लेट को घूर रही थी। आपको पता है बीबी, आज क्या तारीख है? वो उसे देखकर मुस्कुराया। उसने ऐसे देखा जैसे कह रही हो, तुम्हें पता है तो बता दो, मुझे तो नहीं पता। आज सोलह तारीख है। तुम कितनी बेखबर हस्ती हो वदिया खालिद। उसे ना चाहते हुए भी हंसी आ गई। भला कोई बंदा अपने रिजल्ट से इस कदर बेखबर कैसे हो सकता है, जबकि रिजल्ट भी मामूली ना हो, जबकि बीए का हो। लोगों की रात की नींदें हराम हो जाती हैं और ये एक महारानी है जिन्हें सिरे से दिलचस्पी ही नहीं। वो कहकर रुका नहीं, बल्कि अपनी टोपी उठाकर हंसता हुआ निकल गया। आली भाई को आखिर क्या होता जा रहा है? कहीं तो महीनों नहीं मुस्कुराते थे और आजकल बिला वजह ही मुस्कुराए जा रहे हैं। वो सोच रही थी। और हाँ, मैं इतनी बेखबर कब से हो गई कि रिजल्ट की होश नहीं रही। पहले रिजल्ट पता कर लें। वो दौड़ी। अरे अम्मा, तुम कैसी हो? शुमाला ज़किया बेगम से ऐसे मिली जैसे उसके फरिश्तों को भी खबर ना हुई हो कि उन्होंने आना है। अरे ज़किया, आओ आओ। रुकैया बेगम भी शुमाला की आवाज सुनकर कमरे से निकल आई। दोनों बहनें ऐसे मिली जैसे सदियों बाद मिली हों, जबकि वदिया किचन में थी। उसने बेदली से कैबिनेट से ग्लास निकाले और मशरूब डालना शुरू किया। वो ट्रे लेकर निकल ही रही थी कि मामू आ गए और उनके हाथ में फलों वाले शॉपर थे। बेटा, इन्हें संभाल लो। वो काउंटर पर रख कर लाउंज में आए जहां मेहमान मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, ज़किया बेगम बड़ी अदब से बोली। वालेकुम अस्सलाम, वकार साहब ने जवाब भी फराख दिली से दिया और उधर ही बैठ गए।
बेटा वली नहीं आया क्या? उन्होंने शुमाइला से पूछा। नहीं, कह रहे थे कि लेट हो जाऊंगा। वदिया मशरूबात लेकर आ गई। नायला, ज़किया बेगम और रिजवान आए थे। आज रिजवान का रिवायती हुलिया नहीं था, बल्कि बड़े अदब से बराजमान था। वदिया जाने लगी तो ज़किया बेगम ने रोक लिया। अरे बेटा इधर आओ, मेरे पास बैठो। वदिया को लगा शायद किसी और को बुला रही हैं। जी मैं? उसने हैरानी से अपनी तरफ इशारा किया। हाँ हाँ बेटा तुम ही। उनके लहजे में शीरनी ही शीरनी थी। उसे लगा कि कहीं उसे शुगर ही ना हो जाए। वो बादल नाख्वास्ता बैठ गई। अभी इधर उधर की बातें हो रही थीं कि आली भी आ गया। अरे वाह, खाला आई हैं, वो सलाम के बाद बोला, जबकि वदिया को यूं खाला के पहलू में देखकर ठिठक गया। वो अच्छी तरह से जानता था कि वो उसे निहायत नापसंद करती हैं, जबकि दूसरा झटका उसे रिजवान को देखकर लगा, जो नेक बच्चा बना सर झुकाकर खिलाफ मामूल बैठा था। वो भी खाला के सामने पड़े फ्लोर कुशन पर बैठ गया। मैं सबके लिए चाय बनाती हूँ, शुमाइला कहकर उठ गई। भाभी मैं बना देती हूँ। वदिया को वहां से उठने का बहाना मिला। उसे अजीब कोफ्त हो रही थी खाला और नायला के दरमियान बैठकर, खासकर नायला के बदन से उठने वाली सस्ती परफ्यूम की खुशबू से। अरे नहीं वदिया, रहने दो भाई, मैं बना लाती हूँ। वो मुस्कुरा कर बोली। वर्ता हैरत, ये हो क्या रहा है? वदिया को अलग झटका लगा, जबकि आली भी हैरान और परेशान था। भाई साहब, आज मैं आपके दर पर सवाली बनकर आई हूँ, ज़किया बेगम ने तमहीद बांधना शुरू की। मैं कुछ समझा नहीं, वकार साहब कुछ ताज्जुब से बोले। भाई साहब, छोटा मुंह और बड़ी बात है। मैं दरअसल अपने रिजवान के लिए वदिया का हाथ मांगने आई हूँ। आखिर बिल्ली टोकरे से बाहर आ गई थी। ओह, तो ये मामला है, आली ने सोचा, जबकि उसको हजार वोल्ट का करंट लगा। वो उछल पड़ी। रुकैया बेगम का मुंह खुले का खुला था, जबकि वकार साहब का रंग मुतगैर हो गया। भाई साहब, रिजवान आपके सामने का बच्चा है, मेरा इकलौता बेटा है। आपकी वदिया राज करेगी राज। उन्होंने शफकत से वदिया के सर पर हाथ फेरा, जबकि नजरें रिजवान पर टिकी थीं, जिसका सर अदब से झुका घुटने को छू रहा था। इतनी फर्माबरदारी पर आली की हंसी छूट गई, जिसे अब उसने बड़ी मुश्किल से रोका। आप कुछ बोले ना भाई साहब, ज़किया बेगम ने बड़े अदब से कहा। देखिए बहन, मैं आपको कोई झूठा दिलासा नहीं दूंगा। ये जोड़ किसी भी लिहाज से मुनासिब नहीं है। वदिया का दिल इतनी तेजी से धड़क रहा था जैसे रेस लगी हो। वदिया ने माशाअल्लाह ग्रेजुएशन किया है और आपका बेटा, माफ कीजिएगा, मैट्रिक पास भी नहीं है, कमाई नाम को नहीं है। ऐसे में इसका रिश्ता कैसे कर दूं? वैसे मुझे अभी वदिया की दो वक्त की रोटी भारी नहीं पड़ी है। वो सबसे बोल रहे थे, जबकि ज़किया बेगम का मुंह खुल गया। उन्हें वकार साहब से इतनी सफाकी की हरगिज उम्मीद नहीं थी।
हम सब आपके होनहार सपूत से खूब वाकिफ हैं, रिजवान ने पहलू बदला। और सबसे बड़ी बात ये कि मैं वट्टे सट्टे का कायल नहीं हूँ, तो आप मेरी तरफ से माजरत समझें। वकार साहब ने एक ही जस्त में बाजी लपेट दी। तीनों बल्कि पांचों का मुंह खुला रह गया। नायला, जकिया, रुकैया, शुमाइला और रिजवान, जबकि वदिया ने सुख का सांस लिया। आली को ऐन इसी जवाब की उम्मीद थी, लिहाजा वो पुरसुकून था। अचानक उसकी नजर वदिया के पुरसुकून होते चेहरे पर पड़ी तो वो लाशऊरी तौर पर मुस्कुरा दिया। माहौल एकदम तनाव भरा हो गया, जिसे आली ने तोड़ा। वदिया, तुमने रिजल्ट देख लिया? वो चाय की चुस्की लेते हुए बोला। वो एकदम चौंकी। हाँ हाँ देख लिया। पास हो गई तुम? कितने नंबर आए हैं? चार सौ सत्तानवे नंबर आए हैं, वो बोली। अरे वाह, बड़े अच्छे नंबर हैं बीए में। भाभी इसी बात पर सबका मुंह मीठा कराएं। हमारी वदिया ने बीए कर लिया है। उसने हमारी पर जोर दिया। तुम्हारा रिजल्ट आ भी गया? वकार साहब भी बिल्कुल नॉर्मल हो गए। जी मामू, वो मुख्तसर बोली। अबू कल का आया हुआ है, मगर इस बेखबरी को होश नहीं थी। आली गुलाब जामुन जो जकिया बेगम इस यकीन से लाई थी कि इनकार की गुंजाइश ही नहीं है, को खाते हुए बोला। नायला को पहले का गम भूल कर ये फिक्र लग गई थी कि कहीं उसका भी रिजल्ट ना पूछ लें, क्योंकि वो पेपर्स में फेल थी। अरे हाँ, नायला ने भी तो पेपर दिए थे। आली एकदम याद आने पर बोला। नायला को अच्छू लग गया। अरे जाओ जल्दी किचन में पानी पियो। शुमाइला ने मौका गनीमत जाना और उसे भगा दिया, जबकि आली सब समझ गया। उड़ गई होगी बेचारी, वो जेरे लब बड़बड़ाया, जबकि जकिया बेगम और रिजवान को ना चाहते हुए भी गुलाब जामुन से मुंह मीठा करना पड़ा। आखिर को वदिया पास हुई थी। वदिया ने कमरे में आकर शुक्राने के नफिल पढ़े कि मामला एकदम ही निमट गया। अगर मामू हाँ कर देते तो वो उसके आगे सोच ही नहीं पाई। उसे अपने पास होने की इतनी खुशी नहीं थी जितनी मामू के इनकार करने की। अम्मा, ये तो मामला ही उलट गया। दो दिनों बाद शुमाइला फिर इधर मौजूद थी। तेरे ससुर ने तो हद कर दी, इनकार ही कर दिया सीधा। रिजवान भी बोला, ये सब बहस छोड़ो और सोचो क्या करना है, इससे पहले कि आसामी हाथ से निकल जाए। ज़किया बेगम ने भी अपना हिस्सा डाला। अम्मा जो कुछ करना है जल्दी करो, मुझे तो खतरा महसूस हो रहा है उस वदिया से। नायला बेचैनी से बोली। वो चारों गठजोड़े आगे का लायहा अमल तैयार कर रहे थे। साफ इनकार ने उन पर कोई फर्क नहीं डाला था। अम्मा ने सोच लिया है कि करना क्या है। इस बार ऐसी चाल चलूंगी कि मेरा सुसर क्या वदिया खुद इनकार नहीं कर सकेगी। रिजवान, बस तुम अपने जैसे एक दो लड़कों को तैयार रखना। शुमाइला की आंखों में शैतानियत नाच रही थी। इनकार के बाद शुमाइला का रवैया खिलाफ मामूल वदिया के साथ बेहतर हो गया था। वो उसे आराम करने का कहकर खुद काम करती और वदिया इस मेहरबानी को ना चाहते हुए भी समझने से कासिर थी।
अलबत्ता नायला का आना जाना बढ़ गया था। वो हर दूसरे दिन आ मौजूद होती, खासकर दोपहर को आती और आली के आने तक उधर ही रहती। मगर आली की नजर करम के लिए अभी तक जिद्दोजहद कर रही थी, जिसके लिए वो नित नए बेहुदा फैशन वाले कपड़े, खूब सारा मेकअप और सस्ती परफ्यूम्स की बोतलें खुद पर उंडेल कर आती थी। अपनी तरफ से वो हर उस हथियार से लेस होकर आती जो जिनसे मुखालिफ को खींच सके, मगर आली एक फतह ना होने वाली चट्टान बनता जा रहा था। वो उसे जरा लिफ्ट नहीं कराता था। आज भी नायला आई हुई थी, रेड कलर के फिटिंग वाले सूट में, रेड कलर की लिपस्टिक लगाए, रेड कलर की नेल पॉलिश से अपने लंबे नाखून सजाए। वो अपनी तरफ से मैडोना लगने की भरपूर कोशिश कर रही थी। आज आली की तबीयत सुबह से कुछ डल थी, इसलिए वो घर पर ही था। शुमाइला के बुलावे पर वो उड़ी चली आई। आली का इरादा अपने कमरे की तफसीली सफाई करवाने का था, जिसके लिए उसने वदिया को हाजिर कर लिया था। जी भाई, आपने बुलाया है? वो अपने कमरे से उसकी आवाज पर नीचे से दौड़ती हुई आई। हाँ, तुम फारिग हो? वो मसरूफ अंदाज में किताबों की जांच पटक कर रहा था। जी भाई, वो बेदिली से बोली। अभी उसे फारिग हुए तमाम कामों से बमुश्किल पांच मिनट ही तो हुए थे। हम्म, ठीक है, तुम मेरे कमरे की तफसील से सफाई कर दो, मैं जो कहूँ वो उठाकर स्टोर में रख दी जाओ, ठीक है? वो उसकी तरफ मुड़ा। जी ठीक है। उसने मुंह बिगाड़ा। आली उसके अंदाज व अतवार को बड़े गौर से देख रहा था। साफ जाहिर था कि उसे कोई दिलचस्पी नहीं है। वो काम ऐसे कर रही थी जैसे सर पर कोई डंडा लेकर खड़ा हो, और वो डंडा मामी के सिवा किसका हो सकता था। आजकल आली न जाने क्यों शायद लाशऊरी तौर पर वदिया का जायजा ले रहा था कि वो किस बात पर खुश होती है, किस पर दुखी और किस पर नाराज। अब भी वो किताबों को ठप ठप मेज पर पटक रही थी। अंग अंग बेजारी जाहिर कर रहा था, मगर होंठ हनूज जुड़े थे। घंटा लगाकर दोनों ने फालतू चीजें निकाली जो अब स्टोर यानी वदिया के कमरे की जीनत बनने वाली थीं। आगे ही सांस लेने में मुश्किल होती है, उस पे मजीद सामान, वो बड़बड़ाई, जो कि आली ने सुन लिया। वहां ना रखो तुम ये सामान, कल कबाड़िया आए तो दे देना उसे, बेकार है मेरे लिए ये सारा सामान। वो ले जा रही थी कि वो बोल पड़ा। जी, वो कहकर निकल गई, जबकि आली ने सर झटका। क्या कर रहे हो जनाब? नायला एक अदा से दाखिल हुई। लो आ गई मुसीबत, वो बड़बड़ाया। तुमने कुछ कहा? नायला करीब आई। आ हाँ, अच्छी लग रही हो, उसके मुंह से फिसला, जिस पर खुद ही पछताया। सच्ची? आज मैं बड़े दिल से सिर्फ तुम्हारे लिए तैयार हुई हूँ। वो मजीद करीब हुई, जबकि आली दो कदम पीछे सरका। तुम मुझसे दूर क्यों भागते हो आली? वो अदाए दिल बनाना से बोली।
तुम्हें पता है ना कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करती हूँ और तुम्हारे बगैर रह नहीं सकती। वो उसके गले में अपनी बाहों का हार डालकर बोली। आली की नजर उसके सर से होती हुई नीचे गई। खुले गिरेबान की कमीज सारे राज अफशां कर रही थी, जिसे शान बेनियाजी से खुला छोड़ा हुआ था, जैसे दावत दे रही हो। इस फजूल हरकत पर उसे शदीद गुस्सा आ गया। आली ने एक झटके से उसे पीछे धकेला। अपनी हुदूद में रहो, वो गुस्से से बोला। आइंदा ऐसी फजूल हरकत करने की कोशिश न करना, वरना मैं हर लिहाज भूल जाऊंगा, समझी तुम? वो कहकर वॉशरूम में घुस गया, जबकि नायला हंस पड़ी। कब तक भागोगे जाने मन? अजीब बाजारी औरतों वाला लहजा था। वदिया थर थर कांप रही थी। उसने अभी थोड़ी देर पहले नायला को आली के इतना करीब देखा था। वो आली के कमरे में उनसे किताब का पूछने लगी थी कि क्या वो रख सकती है, और उधर का मंजर ही निराला था। वो खामोशी से भागकर कमरे में आ गई और अब वो कांप रही थी। वदिया, आज शाम बाजार चलेंगे, दोपहर खाना खाते हुए शुमाइला ने कहा। मैंने चंद चीजें लेनी हैं, तुम भी चली चलना मेरे साथ। मुझे यहाँ के बाजार का कुछ ज्यादा अंदाजा नहीं है ना। भाभी, मैं तो खुद कभी अकेली नहीं गई, मैं आपकी कैसे मदद कर पाऊंगी? वो टाल रही थी। कोई बात नहीं, दोनों चलेंगे, वो लगावट से बोली और वो चाहते हुए भी इनकार न कर सकी और मुस्कुरा दी, जबकि दिल यकसर ना जाने को कह रहा था। हाँ, हम आ रहे हैं बाजार, देखो कोई गड़बड़ ना होने पाए। अच्छा? हाँ हाँ ठीक है। वो फोन पर बात कर रही थी कि वदिया आती नजर आई तो उसने जल्दी से फोन बंद कर दिया। भाभी, मामी से पूछ लिया आपने? उस सर पर दुपट्टा दुरुस्त करके बोली। हाँ पूछ लिया, तुम बेफिक्र हो जाओ, वो तसल्ली देकर बोली। बाजार से शुमाइला ने सर्दियों के लिए जोड़े लिए और एक जबरदस्ती उसे भी दिला दिया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये मेहरबानियां किस चक्कर में हैं। वदिया, तुम्हें कुछ चाहिए तो ले लो, वो सखी बनकर बोली। नहीं भाभी शुक्रिया, अब चलें, मगरिब होने वाली है। उसने वक्त का एहसास दिलाया। वो गली के नुक्कड़ तक आई। शायद मैं शॉपर दुकान पर भूल आई, तुम रुको यहीं मैं लाती हूँ, वो शॉपरों को देखते हुए बोली। जी भाभी, वो फर्मा बरदारी से बोली। शुमाइला पलट गई। वो इंतजार कर रही थी कि अचानक पीछे से उस पर किसी ने कपड़ा डाला और मुंह पर हाथ रख दिया और जबरदस्ती गाड़ी में बिठा के ले गए। खाला, वदिया घर आ गई क्या? शुमाइला बदहवास दाखिल हुई। नहीं, वो तो नहीं आई, अभी तुम्हारे साथ ही तो गई थी, अभी तक तो वो नहीं आई। मामी परेशान हुई। अच्छा? शुमाइला भी हैरान थी। खाला, मैं तो उसे खड़ी करके वापस दुकान में शॉपर छूट गया था, वो लेने गई थी। कहा रुको मैं आऊं तो फिर इकट्ठे चलेंगे, मगर मैं आई तो वो वहां नहीं थी। मैं समझी घर निकल गई होगी, सारे रास्ते देखती आई हूँ मगर वो नजर ना आई। शुमाइला ने तफसील गोश गुजार की। आ जाएगी मनहूस, कहाँ जाएगी वो? रुकैया बेगम ने तस्बीह के दाने गिराने शुरू कर दिए। अच्छा चले, मैं फिर चीजें रख दूं, वो कहकर उठी। पहला घंटा, फिर दूसरा घंटा और अब पांचवा घंटा था, मगर वदिया का निशान नदारद था।
अभी तक मर्दों में से भी कोई नहीं आया था। रात गहरी होने को आई थी। शुमाइला जले तवे की छल बनकर लाउंज के चक्कर काट रही थी, मगर बधिया का कोई अता पता नहीं था। शुमाइला अपने खालू को फोन मिला। रुकैया बेगम ने परेशानी से कहा, खाला तीन बार मिला चुकी हूँ, वो बन जा रहा है। वली या अली किसी को तो मिला, अभी तक उस जन्म जली का पता नहीं है, कहाँ दफान हो गई है। खाला मिला चुकी हूँ, वली ने कहा कि वो आ रहे हैं और अली अपने ऑफिस में नहीं था और फोन भी नहीं उठा रहा है, शुमाइला ने परेशानी से बताया। तभी वकार साहब दाखिल हुए। दोनों खवातीन को परेशान देखकर उन्हें तशवीश हुई। खैरियत, आप दोनों कुछ परेशान लग रहे हो? वो सोफे पर बराजमान हुए। वकार, वो वधिया, क्या हुआ है उसे? उन्होंने बात उचक ली। वो अभी तक घर नहीं आई, रुकैया बेगम ने बमुश्किल कहा। खालू वो मेरे साथ बाजार गई थी और मैं जरा वापस दुकान तक गई थी, उसे बाजार वाले मोड़ पर छोड़कर कि इंतजार करना, मैं दुकान में शायद सूट वाला शॉपर छोड़ आई हूँ, मगर वापसी पर वो मुझे नहीं दिखी और घर भी नहीं पहुंची। शुमाइला ने शर्मिंदगी से बताया। कितनी देर हुई है? उन्हें गुस्सा चढ़ गया। असर तक मेरी वापसी हुई थी और तुम लोग अब बता रहे हो। घड़ी पर नजर पड़ी तो नौ बजकर पैंतालीस बजा रही थी। उफ खुदाया, कहाँ गई बच्ची? उन्होंने सर पकड़ लिया। वो एकदम उठे और बाहर को लपके। वली भी उनके जाने के बाद आया। वो भी सूरत हाल से घबरा गया और बाहर की तरफ लपका, जबकि दोनों खवातीन घर पर अकेली थीं। वकार साहब तकरीबन घंटे भर तक आए और साथ ही वली भी था। मिली क्या? रुकैया बेगम लपकी। वकार साहब ने एक जहरीली निगाह डाली। छह घंटों से लापता है वो। बेगम दूध पीती बच्ची नहीं है कि रास्ता भूल जाए। उनका बस नहीं चल रहा था कि क्या करें। अब्बू आप बैठें, शुमाइला पानी लाओ। वली ने उसे दौड़ाया। अब्बू आप पानी पिए और तुम अली को कॉल करो। कितनी बार कर चुकी हूँ मगर वो उठा नहीं रहे, ऑफिस में भी नहीं है, शुमाइला ने बताया। खुदाया मेरी बच्ची को अपनी अमान में रख। वकार साहब सोफे पर ढह गए। कमरे में लाकर किसी ने उसे धक्का दिया। मुंह पर और आंखों पर पट्टी थी और हाथ बेदर्दी से बांधे हुए थे। उसे इसी हालत में फेंक कर चले गए। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। बार बार वो चीखने की कोशिश करती, मगर मुंह पर बंधी पट्टी उसकी चीखों को दबा देती। आंखों पर पट्टी की वजह से शदीद दर्द हो रहा था। सिर्फ पांव आजाद थे। वो उनकी मदद से उठने की कोशिश करने लगी। जोर से गिरने की वजह से घुटने पर चोट लग गई थी जो अब तकलीफ दे रही थी। वो बहुत कोशिशों के बाद खड़े होने के काबिल हुई। उसने एहतियात से कदम बढ़ाया। चंद कदम चलने के बाद वो दीवार से टकरा गई। वो वापस पलटी। फिर चंद कदम चलने के बाद वो किसी चीज से टकराई तो शायद कोई चारपाई वगैरह थी। वो बड़ी एहतियात से चलती हुई उस पर बैठ गई। कमरे में सन्नाटे से मालूम हो रहा था कि वो यहाँ अकेली है। रात हो गई थी शायद, क्योंकि झींगरों की आवाजें बुलंद हो गई थीं। अकेलेपन और सन्नाटे से उसके बदन में चींटियां रेंगने लगीं। या अल्लाह मेरी मदद करना, मुझे इस अजाब से निकाल मेरे मौला, मेरी और आजमाइश मत ले, मेरे साथ क्या हो रहा है।
क्यों लाए हैं यहाँ? शायद नहीं, उसने अपनी नफी की। यकीनन मुझे अगवा किया गया है, मगर किस लिए? ये सवाल आखिरी था, उससे आगे वो कुछ सोच न पा रही थी। कमरे के घुटन और हब्स के माहौल से उसका सांस लेना दुभर हो गया था। सीलन की बदबू उसकी नाक चला रही थी। फिर घुटन से आहिस्ता आहिस्ता उसका दिमाग माऊफ होने लगा और वो तारीकी में डूब गया और वो वहीं चारपाई पर लुढ़क गई। आली ने लाउंज में कदम रखा तो गैर मामूली पन का एहसास हुआ। सारे लाउंज में जमा थे। खैरियत तो है, आप सब अब तक जाग रहे हैं। वो लंबे लंबे कदम लेता हुआ बढ़ा। क्या हुआ अबू? वो उन्हें परेशान देखकर ठिठक गया, सीधा उनकी तरफ बढ़ा। बेटा अच्छा हुआ तुम आ गए, वो वदिया का कुछ पता नहीं है वो कहाँ गई है। वो शुमाइला के साथ गई थी मगर लौटी नहीं है, उन्होंने मुख्तसर बताया। हैं, वो कहाँ जा सकती है? आली भी हैरान हुआ। पता नहीं कहाँ चली गई है नामुराद कहीं की। रुकैया बेगम शदीद गुस्से में थी। वकार साहब ने खूनख्वार नजरों से देखा तो वो मुंह मोड़ गईं। कब से गायब है? आली ने शुमाइला से पूछा। यही कोई दस ग्यारह घंटे हुए हैं। वो घड़ी देख कर बोली। इतनी देर हो गई है और अब कह रहे हैं जैसे कि वो जुमला अधूरा छोड़ गया। कोई फोन वगैरह आया है? उसने पुलिस अफसर की तरह तफ्तीश शुरू की। नहीं, जवाब रुकैया बेगम की तरफ से आया। किसी रिश्तेदार के घर तो नहीं गई? आली ने फिर सवाल किया। बेटा वो कहाँ जाएगी? पहले कभी वो कहीं गई है अकेली जो अब जाएगी? वकार साहब बोले। कहीं अपने आशिक के साथ तो नहीं भाग गई वो मनहूस? रुकैया बेगम ने हाथ नचा कर जहरीले अंदाज में कहा। बकवास बंद करो अपनी तुम, अब एक लफ्ज भी बोला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वकार साहब ने जवान बच्चों का लिहाज किए बगैर कहा और गुस्से से खड़े हो गए। उनका इश्तियाल देखकर रुकैया बेगम झाग की तरह बैठ गईं, जबकि शुमाइला भी भीगी बिल्ली की तरह सोफे पर बैठ गई। अबू आप फिक्र न करें, मैं देखता हूँ। वली भाई आप भी चलें। आली ने उनका कंधा दबाया। आप टेंशन ना लें, हम दोनों ढूंढते हैं उसे, इंशाअल्लाह वो खैरियत से होगी। वो उन्हें हौसला देता हुआ निकल पड़ा। उसने तमाम पुलिस स्टेशन देखे, हॉस्पिटल वगैरह भी चेक किए, मगर वो होती तो मिलती ना। आखिर को छह घंटों की अनथक मेहनत के बाद वो दोनों नाकाम लौटे। जब उन्होंने घर में कदम रखा तो नए दिन का सूरज तुलू हो चुका था, मगर शायद वदिया का सूरज सवाल की तरफ गामज़न हो रहा था। उसके हवास दोबारा बहाल होना शुरू हुए तो वो उसी जाविये पर पड़ी हुई थी जिस पर वो गिरी थी। सारा जिस्म अकड़ गया था। पहले तो उसे कुछ समझ न आया, मगर जब हवास मुकम्मल बहाल हुए तो उसकी रूह कांप गई। यानी वो अब भी वहीं थी। उसे लगा शायद वो कोई डरावना ख्वाब देख रही है, मगर जिस्म के हर उज़्व की दुखन चीख चीख कर कह रही थी कि तुम हकीकत की दुनिया में बैठी हो, दिल को खुशफहमी में मुब्तला ना करो वदिया बीबी।
बशीर यार कुंडी खोल, उस कुड़ी को देख लें। किसी मर्द की भारी आवाज की तरफ वो मुतवज्जा हुई। वो शायद किसी को दरवाजा खोलने के लिए कह रहा था। वदिया बिजली की तेजी से खड़ी हुई, मगर आंखों पर पट्टी की वजह से उसे अंदाजा नहीं हो रहा था कि दरवाजा किस तरफ है। कुंडी की आवाज आई, फिर दरवाजा खुलने की। वदिया का दिल यकबार की इतनी शिद्दत से धड़का कि उसे लगा शायद वो सीना फाड़े बाहर निकल आए। देख जरा इस कुड़ी को फीदे, आंखें तक नहीं खोली इस चिड़िया की। आवाज में रहम था। वही शख्स आगे बढ़ा और उसकी आंखों की पट्टी उतारी, फिर मुंह भी खोल दिया, मगर हाथ बंधे रहने दिए। उसने आंखें खोली, मगर इतने घंटे बंद रहने की वजह से वो तेज रोशनी में चुंधिया गईं। सबसे पहले उसकी नजर बाहर से आती तेज रोशनी पर पड़ी। अभी दिन बाकी है, पहला ख्याल उसे यही आया कि अभी कुछ देर हुई है। फिर उसने अपने सामने खड़े मर्द को देखा और उछल कर पीछे हुई। गंदे मैले कपड़े, गंदे बाल, जैसे महीनों से नहीं नहाया, और ऊपर से मूछें, अजीब वहशत वाला हुलिया था। और उसके पीछे एक और आदमी था, उसका हुलिया भी उससे ज्यादा मुख्तलिफ नहीं था। क, क, कौन हो तुम? उसने डर डर कर पूछा। हम कौन हैं, रहने दे ये सवाल, तू बस चुप करके ये खा ले। एक ट्रे उसकी तरफ बढ़ाई गई। पहला शख्स बोला, मुझे क्यों लाए हो? ये सवाल बड़ा टेढ़ा किस्म का है कुड़िए। दूसरा वाला हंस कर बोला। वदिया ने बंधे हाथों से ही अपना दुपट्टा दुरुस्त करने की नाकाम कोशिश की। ट्रे जमीन पर रख दी गई थी। यार बशीर, हाथ खोल दे मैना के। फीदा बोला, हाँ खोल देता हूँ, तू खाना खा ले, हम जा रहे हैं। और देख, भागने की कोशिश तो तू करना ना। वैसे हमारा इरादा तुझे नुकसान पहुंचाने का नहीं है, मगर अगर कुछ गड़बड़ की तो फिर खुद जिम्मेदार होगी। बशीर ने अल्टीमेटम दे दिया, साथ में गुस्सीली आंखों से घूरा और वदिया थूक निकल कर रह गई। बुज़दिल तो वो असल से थी और इस वक्त तो वैसे ही उनके रहमो करम पर थी, लिहाजा जल्दी से सर हिलाने लगी। शाबाश, बशीर मुस्कुराया। और तू क्या घूर रहा है, चल तू भी। वो फीदे को देखकर बोला। उसे जरा अच्छा ना लगा, मगर फिर भी चल पड़ा। उनके जाने के बाद उसका रुका हुआ सांस बहाल हुआ। उफ खुदाया, मैं कहाँ हूँ और घर वाले क्या सोच रहे होंगे? उसने कमरे का जायजा लिया। बहुत पुराना मालूम हो रहा था। काफी खस्ता हालत थी कमरे की। जा बजा दीवारों से पलस्तर उतरा हुआ था, सिवाय एक दरवाजे के और कुछ भी नहीं था। ना कोई खिड़की, ना और कोई रोशनदान। टूटी फूटी चारपाई के अलावा कमरे में कुछ भी नहीं था। वो वहीं दीवार से टेक लगाकर बैठ गई। मामू कितने परेशान हो रहे होंगे और मामी, वो न जाने अब तक मुझे कितना बुरा भला कह चुकी होंगी।
वली भाई भी परेशान होंगे और आली से खाइफ ही थी। वो रोने लगी। क्या करूं, वो खुद से सवाल करने लगी। सामने खाना पड़ा था। उसने कल सुबह का नाश्ता किया था। अब उसे शदीद भूख लगी थी, मगर सामने पड़े खाने को खाने का उसका इरादा नहीं था। वो उठी और चलती हुई दरवाजे तक आई। उसने दरवाजा खोलने की कोशिश की मगर नाकाम हुई और कोई जरिया नहीं था बाहर जाने का। उसने दरवाजा पीटना शुरू कर दिया। खोलो मुझे, जाने दो, दरवाजा खोलो। वो जोर जोर से दरवाजा पीट रही थी और साथ आवाजें दे रही थी, मगर बाहर कोई जीरू होती तो दरवाजा खोलती। वो निढाल होकर बैठ गई। आली कमरे में मुसलसल चक्कर लगा रहा था और हर पहलू पर गौर कर रहा था, मगर उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो एकदम गायब कैसे हो गई। अगर फर्ज करें कि उसे तावान के लिए अगवा किया है तो अभी तक फोन आ जाना चाहिए था, या फिर वो कहीं वाकई खुद तो नहीं भाग गई। वो मुसलसल सोच रहा था। नहीं, वो खुद नहीं भाग सकती, वो बुज़दिल है और डरपोक भी। उसने खुद ही अपने ख्यालों की नफी की, और अगर उसे किसी मकसद के लिए उठाया गया है तो वो जवान है और ऊपर से खूबसूरत भी है, और हमारे मुआशरे के मखसूस तबके में ये दो चीजें होना किसी भी लड़की के लिए वबाले जान बन सकता है। हर तरफ गिद्ध इसी इंतजार में रहते हैं कि कब उन्हें इतना हसीन और जवान गोश्त मिलेगा, और ऐसी लड़कियों को अगवा करके आगे फरोख्त करना दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मुझे कुछ न कुछ करना ही होगा। जैसे ये ख्याल जहन में आया वो फौरन फोन की तरफ लपका और नंबर मिलाने लगा। हाय, कहाँ दफान हो गई ये मनहूस लड़की, पता नहीं अब क्या नया चांद चढ़ाएगी। रुकैया बेगम वक्तन फवक्तन उसे मनहूस कह रही थी और शुमाइला फोन पर फोन घुमा रही थी, कभी एक रिश्तेदार के घर और कभी दूसरे के यहाँ। उसने दूसरे शहरों में रहने वालों तक को फोन कर दिया। अलगर्ज उसने पूरे शहर बल्कि पूरे मुल्क में ढंढोरा पीट दिया उसके गायब होने का। अब वो सुकून से बैठी सेब खा रही थी। खाला तुम भी खा लो ना, आना होगा उसे तो आ जाएगी, वरना ना आए हमारी बला से। वो प्लेट आगे करती हुई बोली। कब आएगी शुमाइला? देख उसे गए चौबीस घंटों से ज्यादा हो गए हैं। जवान जहान है, अगर कोई ऊंच नीच हो गई तो लोग हमसे कहेंगे कि एक बच्ची को भी संभाल कर न रख पाए। रुकैया बेगम मुसलसल सर पकड़े बैठी थी। आप फिक्र ना करो खाला, बस सेब खाओ, उसे कुछ नहीं होगा। वो अब भी मुकम्मल इत्मीनान से थी। वली कहाँ है? रुकैया बेगम ने पूछा। ऊपर, मैंने आराम करने को कहा है, उनका सर दर्द से फट रहा था। हम्म, अच्छा किया, उस जन्म जली के पीछे मेरे बच्चे कितना ख्वार होंगे आखिर। उन्होंने ताईद की। तो और क्या, मैंने तो वली को आराम करने का कहा है, मगर ये आली ना, उससे कहते तो मुझे डर लगता है। बेचारा कल से कभी एक जगह और कभी दूसरी जगह घन चक्करों की तरह फिर रहा है, और खालू उनकी हालत भी गैर हो रही है। शुमाइला को सबकी फिक्र सता रही थी, सिवाय उसके जो सचमुच मुसीबतों में घिरी थी।
धड़ाम से दरवाजा खुला और बशीर और फीदा आ गया। वो उछल कर खड़ी हो गई। तूने खाना नहीं खाया? हम तुझे कितनी देर पहले देकर गए थे। बशीर ने खाने को जैसे का तैसे देखा तो नागवारी से बोला, देख चिड़िया, तू खा ले कुछ, वरना जिंदा कैसे रहेगी। फीदे ने दांत निकोस कर कहा। वो हवास बाख्ता कभी एक को तो कभी दूसरे को देख रही थी। जिस्म हौले हौले लरस रहा था। मुझे मुझे यहाँ क्यों लाए हो? सारी हिम्मत जमा करके वो सिर्फ इतना ही बोल पाई। तुझे कहा था ना कि इससे तेरा कुछ लेना देना नहीं कि क्यों लाए हैं। तुम सही सलामत हो, तेरे लिए यही काफी है। बशीर हत्थे से उखड़ रहा था। एक तो इस कमीने ने नाक में दम किया है कि इसका ख्याल रखें, ऊपर से ये शहजादी खाने को हाथ नहीं लगा रही। इतना महंगा खाना खरीदा था इसके लिए और इसने जाया कर दिया। इतने में मैं कितने सिगरेट पी लेता। उसने अफसोस से खाने वाली ट्रे को देखा जिस पर अब मक्खियों का राज था। ठंड रख यार तू। फीदे ने उसका कंधा दबाया। जा तू जा, मैं इसे समझाता हूँ। उसने बशीर को जबरदस्ती बाहर भेजा। बशीर ने एक खुसीली नजर वदिया पर डाली, फिर ट्रे लेकर निकल गया। देखो शहजादी, हो तो तुम एक किस्म का एटम बम। वो कदम ब कदम आगे बढ़ रहा था जबकि वो उसी तरह पीछे सरकने लगी। माथे से पसीना फूट पड़ा। अपने गीले होते हाथों से उसने दुपट्टे को मजबूती से पकड़ लिया। मगर चूंकि यार से वादा किया है कि तुझे ठीक से वापस कर देंगे, इसीलिए बस। फिदा बात अधूरी छोड़कर उसके सरापे को आंखों ही आंखों से दिल में उतार रहा था, जबकि वदिया के हलक में कांटे चुभ रहे थे। मगर सच्ची बात है, नीयत मेरी तेरे ऊपर खराब हो रही है। उस मनहूस इंसान ने कितनी वखरी चीज पर हाथ डाला है। वो न जाने गायबाना किसके बारे में बार बार कह रहा था, उसे समझ में नहीं आ रहा था। वो दिल ही दिल में खुदा से मदद मांग रही थी। फीदे आजा तू बाहर, अंदर ही रहेगा क्या? बाहर से बशीर ने आवाज दी। हाँ आता हूँ यार, वो वहीं से बोला। तेरे पास से जाने को जी नहीं जा रहा जाने मन, मगर बशीरा अगर हत्थे से उखड़ गया ना तो मसला हो जाएगा। फीदा उसकी लट को छू कर बोला। उसके मुंह से आने वाली बदबू से वो सरतापा लरस गई। वो निहायत गलीज किस्म की बदबू थी। उसने नफरत से मुंह मोड़ा। उसके जाते ही उसने खुदा का लाख शुक्र अदा किया। वो आखिर किसके बारे में बात कर रहे थे? वो उस गायबाना शख्स को कोसने लगी जो कहीं न कहीं उसके अगवा में मुलव्विस था। आली ने अपने तमाम जराए लगा दिए थे, मगर कोई खातिर ख्वाह मालूमात हासिल नहीं हुई थी। उसने अपने मातहतों की शहर में मुख्तलिफ जगह ड्यूटियां लगा रखी थीं, मगर कहीं से मस्बत मालूमात हासिल नहीं हुई थीं। वली ने भी अपने तौर पर कोशिश की थी, उसे भी नाकामी का मुंह देखना पड़ा था। वकार साहब का हाल उन दोनों से मुख्तलिफ न था। वो बेहद परेशान थे। वदिया उनकी जिम्मेदारी थी। यूं अचानक उसका गायब होना उन्हें हिला कर रख गया था। वो निढाल से हो गए थे। अबू आपने बुलाया था? आली कमरे में दाखिल होकर बोला। हाँ आली, इधर आओ। उन्होंने उसे बेड पर बैठने को कहा।
कोई मालूमात मिली हैं? उन्होंने फिक्रमंदी से पूछा। आली ने नफी में सर हिलाया और मेरी समझ में नहीं आ रहा कि उसे जमीन निकल गई या आसमान खा गया है। वो एकदम से गायब हो गई है। बेटा, मुझे कुछ और परेशानी है, वो फिक्रमंदाना अंदाज में बोले। आली चौंक गया। क्या अब्बू, इससे बड़ी और क्या परेशानी है? बेटा, मुझे फिक्र है कि कहीं वदिया की जान को तो खतरा नहीं है। मैं समझा नहीं अब्बू, उसकी जान को खतरा किससे और क्यों होगा? हो सकता है कि उसे तावान के लिए अगवा किया हो, लेकिन अगर तावान के लिए किया होता तो यूं दो रातों से वो उसे अपने पास न रखते, बल्कि हमसे राब्ता करने की कोशिश करते। उन्होंने एक और पहलू पर गौर करना शुरू कर दिया था। यही बात तो मुझे भी परेशान कर रही है कि अगर उसे तावान के लिए अगवा नहीं किया तो फिर मसला क्या है? मुझे इतना तो यकीन है कि वो खुद कहीं नहीं गई, उसे यकीनन अगवा किया गया है। आली ने पुरयकीन लहजे में कहा। मुझे भी लगता तो यही है बेटा, वकार साहब ने भी कहा। मुझे किसी पर शक है बेटा, उन्होंने बहुत सोच कर कहा। किस पर? आली मुतजस्सिस हुआ। उसके ददियाल पर। वो हनूज सर पकड़कर कुछ सोच रहे थे। व्हाट? अब्बू, वो भला उसे क्यों कर अगवा करने लगे? वो यहाँ आकर भी तो उसे ले जा सकते थे। उन्हें भला अगवा करने की क्या जरूरत है? आली ने कहा। जवाबन मुख्तसरन उन्होंने वकील साहब से होने वाली गुफ्तगू उसे बता दी। हम्म, वो सारी तफसील सुनकर खामोश हो गया। फिर कुछ देर बाद बोला, हो सकता है कि अब्बू वाकई उसे जायदाद के लिए अगवा किया गया हो। क्या वदिया को जायदाद का पता है? उसने सोचकर सवाल किया। नहीं बेटा, उसे कुछ भी मालूम नहीं है। अब्बू, मैं खाली शक की बिना पर इतनी बड़ी फैमिली को हिरासत में तो नहीं ले सकता ना, मगर मैं अपनी तरफ से कोशिश करता हूँ कि कुछ कर सकूं। आप जरा उनका एड्रेस बता दें। वो उनसे मालूमात लेने लगा, फिर वहां से उठ गया। चल लड़की, कमरे में बशीरे ने आते ही कहा। कहाँ? वो बिदक गई। तुझे छोड़ने जा रहे हैं। वो आगे बढ़कर उसके हाथ बांधने लगा। कहाँ छोड़ने जा रहे हो? अल्फाज टूट टूट कर अदा हो रहे थे, जबकि डर के मारे रंगत पीली पड़ रही थी। इतने सवाल करने की कोई जरूरत नहीं है, समझी? बस चुप करके हमारी बात मानती जा तो फायदे में रहेगी, वरना कहीं मेरा दिमाग सरक गया तो अच्छा नहीं होगा। खूनख्वार नजरों से देखते हुए बशीर ने धमकाया, जिसका खातिर ख्वाह असर वदिया पर हुआ और उसकी जबान तालू से लग गई। मगर दिल की जबान से वो बराह रास्त अपने मालिक हकीकी से नाता जोड़े हुए थी और अपनी हिफाजत की अपील कर रही थी। बशीर ने उसकी आंखों पर पट्टी बांध दी थी। फीदे, गाड़ी निकाल ली है? वो उसे लेकर बाहर आया। हाँ निकाल ली है, इसे बिठाओ। ये आवाज उसकी जानी पहचानी थी, मगर उसे उस वक्त समझ नहीं आ रहा था कि किसकी है, मगर छठी हिस्स कह रही थी कि ये बड़ी जानी पहचानी आवाज है, मगर फीदे की नहीं है।
मैं इसके साथ बैठता हूँ। फीदे ने बढ़कर उसका हाथ पकड़ लिया। नहीं, तू रहने दे, तू आगे बैठ, मैं बैठ जाऊंगा, बशीर ने अकड़े लहजे में कहा। वो फीदे की नीयत से अच्छी तरह वाकिफ था, लिहाजा वो खुद वदिया के साथ बैठ गया और फीदा आगे बैठ गया। घर में आने जाने वालों का तांता बंधा हुआ था। हर कोई वदिया का पूछने आ रहा था। वकार साहब का गुस्से के मारे बुरा हाल था। भला ये ढंडोरा पीटने की क्या जरूरत थी तुम्हें? वो रुकैया बेगम पर बरस रहे थे। पूरे शहर में तुमने उसके गुम होने की खबरें फैला दी हैं। मैंने तो बस तमाम रिश्तेदारों से यही पूछने के लिए फोन किया था कि कहीं वो उनके यहाँ तो नहीं आई। वो सोफे पर बैठते हुए उनके गुस्से को ठंडा करने की कोशिश कर रही थीं। वकार साहब गुस्से में अंदर चले गए और धड़ाम से दरवाजा बंद कर लिया। लोगों को जवाब दे देकर वो थक गए थे। एहसास शर्मिंदगी से किसी के सामने सर नहीं उठा पा रहे थे। हर आने जाने वाला अफसोस कम और चटखारा ज्यादा लेता। कब गायब हुई? अकेली थी या किसी के साथ? कहीं उसका किसी के साथ अफेयर? जितने मुंह उतनी बातें। ये सुन सुनकर उनका इश्तियाल में आना लाजमी था। हाथ खोलकर उसे गाड़ी से उतार दिया गया। अलबत्ता आंखों के आगे अब भी पट्टी थी और गाड़ी फर्राटे से उड़ा ले गए। उसने आंखों से पट्टी उतारी तो चंद सानिये के लिए वो कुछ भी देख न पाई। फिर जब देखने के काबिल हुई तो फर्त मुसर्रत से उसकी चीख निकल गई। वो घर की गली में खड़ी थी। वो तेजी से दौड़ती हुई घर की तरफ बढ़ी। उसने जोर जोर से गेट पीटना शुरू कर दिया। खुशी के मारे उसकी आंखों से आंसू जारी थे। वो इतनी जल्दी और बाहिफाजत उस अजाब से निकल आई थी, उसे यकीन नहीं आ रहा था। उसके दिल में न जाने कितने खदशे, कितने वहमे थे, मगर यकीनन उसकी कोई नेकी काम आ गई होगी और खुदा ने उसे बाहिफाजत घर तक पहुंचा दिया था। वो सोच सोच कर ही खुश हुए जा रही थी। अरे देख वली, कौन पीट रहा है दरवाजा? रुकैया बेगम अब भी गुस्से से भरी बैठी थी। वली ने जैसे ही गेट खोला, वदिया को सामने पाया। वदिया तुम? उसे हैरत हुई। ये अचानक एकदम गायब हुई और अब अचानक एकदम सामने। वो चंद सानिये शौक की कैफियत में खड़ा रहा। वली भाई, मैं ही हूँ वदिया। वो खुश होकर बोली। आ हाँ, आओ अंदर आओ। वो मुस्कुरा कर बोला। अबू देखें, वदिया आ गई है। वली ने जोर से आकर कहा। वकार साहब बाहर निकले। सब एकदम हैरान और परेशान उसे देख रहे थे। अचानक गायब, अचानक हाजिर। मामू, वो तेजी से बढ़ी। कहाँ से आई है तू? रुकैया बेगम के अल्फाज कदमों की जंजीर बन गए। वो जहां थी वहीं खड़ी हो गई। वो मामी पता नहीं। क्या पता नहीं? दो रातें कहाँ गुजार कर आई है तू? तुझे ये पता नहीं? वो तेजी से बोली। वो हैरान और परेशान सबकी शक्लें देख रही थी। हर एक की शक्ल पर यही सवाल था।
मुझे नहीं पता, मुझे किसी ने अगवा किया था, वो आहिस्तगी से बोली। हैं, अगवा किया था और फिर छोड़ भी दिया? शुमाइला हैरानी से बोली। झूठ बोल रही है ये, रुकैया बेगम ने वकार साहब को देखकर कहा। वो अब भी मुंह खोले देख रहे थे, उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है। अगर अगवा किया था तो तावान नहीं मांगा, बस ऐसे ही छोड़ दिया। अरे ये लड़की हमें धोखा दे रही है वकार साहब, गई होगी अपने किसी आशिक के साथ रंगरलियां मनाकर आ गई है हमें बेवकूफ बनाने। आज वो सबके सामने जहर उगल रही थी और वो हैरतों के समंदर में गौताजन थी। लब हनूस बंद थे और अभी कुछ देर पहले जो आंसू बहिफाजत घर आने पर खुशी के निकले थे, अब अपनी इज्जत के चीथड़े उड़ने पर मातम कना थे। याद नहीं है कि पहले भी उसके आशिक ने इसे खत दिया था। अगर उसी वक्त मुंह मोड़ लिया होता ना तो आज ये यूं रंगरलियां मना कर ना आती वकार साहब। उस वक्त तो कितना कहा था कि मुझे इस पर यकीन है, आज क्या हुआ है? आज ये झूठ बोल रही है कि अगवा किया था किसी ने और ऐसे ही घर छोड़ गए कि जाओ बीबी, गलती से अगवा कर लिया था तुम्हें, अब अपने घर जाओ। अगवा करने वाले ऐसे नहीं होते बीबी, तुम हमें बेवकूफ बनाना बंद करो। वो सारे हिसाब बेबाक करने के मूड में थी। मामू, मैं सच कह रही हूँ, मुझे वाकई अगवा किया गया था, अभी मुझे गली के मोड़ पर छोड़ कर गए हैं। वो तेजी से उनकी तरफ बढ़ी जो साकित और जामिद बस उसे देख रहे थे। मामू, मेरा दामन बिल्कुल साफ है, आपको यकीन है ना? बोले मामू, प्लीज कुछ तो बोले। वो गिड़गिड़ा रही थी। उसे हैरत थी कि मामू ने अब तक मामी को कुछ कहा क्यों नहीं। वो बोल रही थी मगर मामू खामोश थे। उसकी हैरत ने उस वक्त सर पटक कर दम तोड़ दिया जब मामू की आंखों में अपने लिए बेयकीनी देखी। मामू, आपको लग रहा है कि मैं झूठ बोल रही हूँ? वो बेयकीनी से बोली। वकार साहब ने एक तेज नजर उस पर डाली और फिर खामोशी से निकल गए और वो हैरतों के तूफान में तन्हा खड़ी रही। उसने मुड़कर वली भाई को देखा, उनकी आंखें भी मामू से मुख्तलिफ न थीं। वहां पर भी बेयकीनी के साए लहरा रहे थे। उन्होंने अफसोस से सर हिलाया और चले गए। देख मनहूस, तुझ पर अब किसी को यकीन नहीं है, तुझे जरा शर्म नहीं आई हमारी इज्जत का जनाजा निकालते हुए? बता, किसके साथ मुंह काला करके लौटी है, किसके साथ दो रातें गुजार कर वापस आई है, बता। रुकैया बेगम ने उसे पीटना शुरू कर दिया, मगर उसे एहसास ही नहीं हो रहा था। वो बेहिस बनी मार खा रही थी। उसका यकीन जो उसे अपनों पर था बुरी तरह टूट कर बिखरा था। उसकी असमत गैरों से तो महफूज रही थी, मगर उसके अपनों ने जबान के निश्तरों और बेयकीनी से तार तार कर दिया था। उसका गम इंतहाई ज्यादा था। उसकी तकलीफ इतनी थी कि जिस्मानी तकलीफ का उसे एहसास तक नहीं था। मामी न जाने उसे मार मार कर कब गई, उसे एहसास तक नहीं हुआ। वो वहीं जमीन पर बैठती चली गई। आंखों में जो आंसुओं का समंदर हमा वक्त पलकों के साहिल से टकराता रहता था, एकदम ही सहरा में तब्दील हो गया।
और अब एक भी बूंद उसकी पलकों की बाढ़ से निकलकर रुई जैसे रुखसार पर बह न सकी, जो मामी के थप्पड़ों से दहक रहा था। आली को जैसे ही उसके घर पहुंचने की इत्तला मिली तो वो फौरन दौड़ा चला आया। वदिया, वो जेरे लब बड़बड़ाया और फौरन उठकर उसके सामने दो जानू होकर बैठ गया। वो पिछले दो दिनों से उसके बारे में इतना सोच चुका था कि इस तरह अपने सामने यूं अचानक मिलने पर उसे अजीब सा सुकून मिला था। वदिया, कहाँ थी तुम? किधर चली गई थी और यहाँ क्यों बैठी हो इस तरह? कब लौटी? किस तरह आई? वो एक ही सांस में ढेरों सवाल कर गया, मगर वदिया ने सर घुटनों से न उठाया। तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ, जवाब तो दो। वो उसे कंधों से पकड़कर बोला। उसने धीरे से सर उठाया। चेहरे पर वाज़ेह उंगलियों के निशान थे। हल्का सा नील भी दाएं रुखसार पर था। उसने एक नजर आली के चेहरे पर डाली। आली ने उसके लाल चेहरे की तरफ इशारा करके पूछा, ये किसने किया है तुम्हारे साथ? वो अब भी खामोश थी। जैसे ही दोनों की नजरें मिली, आली ने वदिया की आंखों में देखा। उसकी आंखों में ऐसा कुछ था कि आली सर तापा लरस गया। वदिया, मैं कब से पूछ रहा हूँ, यहाँ ऐसे क्यों बैठी हो? क्या हुआ है और किस तरह वापस आई हो? वो दोबारा अपने सवालात दोहरा रहा था। इससे क्या पूछ रहे हो तुम? ये न जाने किसके साथ ऐश करके आई है, बदसात कहीं की। शुमाइला नीचे उतरते हुए बोली, भाभी। आली तैश से बोला, मुझे कुछ ना कहो, इससे पूछो। फरमाती हैं कि मुझे अगवा किया गया था और मुझे गली के मोड़ पर छोड़ गए हैं। बंदा पूछे, अगवाकार कब से इतने अच्छे हो गए कि जवान जहान लड़की को अगवा करें और फिर मेहमान नवाजी करके वापस छोड़ जाएं और कोई कीमत भी ना वसूल करें मेहमान नवाजी की। उसने लफ्ज कीमत को बड़े अच्छे अंदाज से कहा। आली हैरान खड़ा उनकी जबान की गौहर अफशानी सुन रहा था। उठो चलो। वो बुत बने उसका हुक्म मान रही थी। उससे चला नहीं जा रहा था। सारे जिस्म में टीसें उठ रही थीं। उसने चलने की कोशिश की तो वो लड़खड़ा गई। आली ने फौरन उसे संभाल लिया और सहारा देकर उसके कमरे में छोड़ आया। वो अपने कमरे में आया तो अजीब कश्मकश का शिकार था। क्या वदिया सच कह रही है या जो भाभी ने इशारा किया वो? वो अजीब बेचैनी से कमरे में टहलने लगा। सुबह नाश्ते की मेज पर उसने अजीब खामोशी महसूस की। रुकैया बेगम का मुंह फूला हुआ था। वकार साहब शर्मिंदा शर्मिंदा लग रहे थे। वली भी चुप था। वदिया कहाँ है? उसने भाभी से पूछा। जहां भी हो खबरदार, जो वो मनहूस बदजात बद किरदार लड़की मेरे सामने आई तो कुछ कर दूंगी उसका। शुमाइला बेगम से पहले रुकैया बेगम फट पड़ी। उसने अफसोस से अब्बू को देखा और हैरानी उसकी आंखों से झलक रही थी कि आज वो भी चुप हैं। जिसे सबसे ज्यादा एतबार था अपनी भतीजी पर, वो भी हालात के हाथों मजबूर होकर उसको गलत समझ रहे थे। वो नाश्ता छोड़कर उठ गया। नाश्ते से एकदम उसका दिल उचाट हो गया था। ऑफिस में भी सारा दिन वो वदिया को लेकर सोचता रहा, सारी कड़ियां मिला रहा था, मगर वाज़ेह सिरा उसके हाथ में नहीं आ रहा था। सोच सोच कर वो थक गया।
नहीं, जब तक मैं वदिया से खुद नहीं पूछ लेता कोई हतमी फैसला देने की जरूरत नहीं है। वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया, आज जाकर पूछूंगा। रात उसे देर हो गई। इमरजेंसी में आईजी साहब ने मीटिंग बुलाई थी जिसमें उसे जाना पड़ा, लिहाजा वदिया से पूछने का काम कल पर मुलतवी कर दिया गया। अगले दिन उसे वक्त न मिल सका और इसी तरह दो दिन और गुजर गए। उसने इन गुजरे दिनों में उसकी झलक भी नहीं देखी थी। आज वो अपने सारे काम जल्दी जल्दी निपटा कर सरे शाम ही आ गया। आते ही वो सीधा पहले कमरे में गया। फ्रेश होकर वो फिर वदिया के कमरे की तरफ बढ़ा। दिल में अजीब से ख्यालात आ रहे थे। चाल में भी झिझक थी कि आखिर वो किस तरह उससे सब पूछेगा। आखिरकार उसने दस्तक दी। तीन बार दस्तक देने पर भी जवाब ना पाकर वो खुद अंदर दाखिल हुआ। कमरे में तारीकी थी। उसने हाथ बढ़ाकर स्विच ऑन किया तो नजर जमीन पर पड़े मैट्रेस पर पड़ी, जिसके ऐन दरमियान वो दीवार से टेक लगाकर बैठी थी। कमरे में अजीब शोक की कैफियत थी, जैसे हर चीज जो कमरे में मौजूद है उसके गम में शरीक हो। आली के आने पर ना उसने सर उठाया और ना कुछ बोली। बिखरे हुए बाल थे, न जाने कब से उन्हें हाथ नहीं लगाया गया था। शिकनों से पुर लिबास था। वो चौकड़ी मारे हाथ गोद में रखे बैठी थी। उसकी ये हालत देखकर आली को पहली मर्तबा कुछ हुआ। वदिया, उसने धीरे से पुकारा, मगर दूसरी तरफ कोई जुम्बिश न थी। वदिया, वो दोबारा पुकारा और चलता हुआ उसके सामने आ गया। उसने अब भी सर नहीं उठाया था। आली उसके बिल्कुल सामने बैठ गया। वदिया, मुझे बताओ कि क्या हुआ था, शुरू से मुझे सारी बात बताओ। शाबाश, वो उसे पुचकारते हुए बोला। दूसरी तरफ हनूज खामोशी थी। वदिया, बताओगी नहीं तो कैसे पता चलेगा? प्लीज मुझे अच्छे बच्चों की तरह बताओ ना कि क्या हुआ है। वो उसे बिल्कुल बच्चों की तरह ट्रीट कर रहा था। उसने पहली बार सर उठाया। आज उसकी आंखों में ना अली के लिए बेजारी थी, ना नफरत, ना कुछ और, बल्कि उसकी आंखें बिल्कुल खाली थीं। ना कोई सवाल, ना शिकवा, ना रंज, ना गम, कुछ भी तो नहीं था उसकी आंखों में। हर जज्बात से आरी आंखें थीं उसकी। आली का दिल कट गया। प्लीज वदिया, कुछ तो बोलो, कुछ तो कहो, उसने इल्तिजा की, मगर वो सिर्फ खामोशी से उसे देखती रही। कुछ नहीं कहोगी तो दुनिया तुम्हें कसूरवार कर दानेगी। लड़की, अपनी सफाई में कुछ कहो, अपना दिफा करो। उसका लहजा सख्त हो गया। वदिया ने खामोशी से दोबारा सर झुका लिया। वदिया, तुम समझ क्यों नहीं रही हो? उसने उसे कंधे से पकड़कर झंझोड़ डाला। उफ खुदाया, लगता है कि मैं किसी दीवार से सर मार रहा हूँ। आली को उसकी बेहिसी पर गुस्सा आ गया था। आखिर कब तक वो खुद पर कंट्रोल करता? वो चिल्ला पड़ा, नहीं बताना तो ना बताओ, फिर जो होगा तुम्हारे साथ वो तुम सोच भी नहीं पाओगी कि जिंदगी तुम पर कितनी तंग कर दी जाएगी, समझी? वो गुस्से से उठकर बाहर निकल गया। और कितनी जिंदगी तंग करेंगे मुझ पर सारे, सांस लेना तक तो मुहाल कर दिया है मेरा। जब मुझ पर, मेरी बातों पर किसी को एतबार नहीं है तो मुझे भी सफाई नहीं देनी किसी को। मैं कुछ नहीं बोलूंगी। वो सिर्फ सोच सकी। उसके होंठों पर अब भी कुफल था।
वो उसके कमरे से निकलकर राहदारी में वॉक करने लगा। ये लड़की ना तो कुछ बोल रही है, ना ही समझ रही है। कहाँ तो हर बात पर आंसू गिरने लगते हैं और अब न जाने क्यों मेरा दिल नहीं मानता ये लड़की कुछ भी गलत कर सकती है। मगर ये कुछ पता भी तो नहीं रही ना। वो मुसलसल अपने दिलो दिमाग के दरमियान जंग लड़ रहा था। दिमाग कहता था कि अम्मी ठीक हैं, उसका यकीनन कोई चक्कर वक्कर रहा होगा। लड़के ने फायदा उठाकर मना कर दिया होगा तो वापस आई है। दिल कहता कि ये लड़की पाक दामन है, इसके साथ कुछ ऐसा जरूर हुआ है जो ये ठीक से बता नहीं पा रही। मगर वो कुछ बोले तो ना, वो चिढ़ गया। न जाने कब से वो उसे सोचने लगा था। लाशऊरी तौर पर वो उसके एक एक अंदाज व अतवार को दिलचस्पी से देखने लगा था। कहीं ना कहीं उसका दिल मानता कि वो वाकई एक मुनफरिद लड़की है, सबसे अलग। अब इतना बड़ा बोहतान उसे बेचैन किए जा रहा था। वो चलता हुआ वली के कमरे के सामने आ गया। कमरे से आती आवाज ने उसे झंझोड़ डाला। हाँ अम्मी, क्या जबरदस्त काम हुआ है। हाँ और क्या, अरे हमने जितना सोचा था ना उससे भी ज्यादा। वो मजे ले लेकर बता रही थी। अब दूसरी तरफ से बात की जा रही थी। अरे नहीं, किसी को कानो कान खबर नहीं हुई कि उसे हमने गायब करवाया था। आवाज में बला का फखर था अपने कारनामे के लिए। अरे नहीं अम्मी, अब बस देर न करो, लोहा गरम है, वार करो। अब के किसी की मजाल क्या कि इनकार करे, शुमाइला ने ठोंक बजाकर कहा। आली ने इश्तियाल के बायस मुट्ठियां भींच लीं। हमें इससे क्या, बस एक बार शादी हो जाए, जायदाद हमारे हाथ आए, फिर हमें किसी से कोई मतलब नहीं है। इस बार मेरे ससुर क्या उनके फरिश्ते भी इनकार नहीं करेंगे। हमने कच्चा काम ही नहीं किया है। अब बस ज्यादा देर ना लगाना, कल ही आ जाना। हाँ अब रखती हूँ। हाँ वली के आने का वक्त हो गया है। हाँ हाँ ठीक है। हाँ फिर फोन बंद कर दिया गया। आली अपने कमरे में लौट आया। गुस्से के बायस वो कभी एक कोने कभी दूसरे कोने में चक्कर काट रहा था। खाला का घराना छोटी जहनियत का मालिक है, ये मैं जानता था, मगर इस हद तक। बेचारी वदिया, उसका भला इस सब में क्या कसूर है? वो बेचारी तो ख्वामखा ही बदनाम हो रही है। सच बोल रही थी और किसी ने उस पर एतबार ही नहीं किया, अब्बू ने भी नहीं। उसे वदिया से हमदर्दी महसूस होने लगी। नहीं, मैं हरगिज़ वदिया की जिंदगी खराब नहीं होने दे सकता। मुझे कुछ करना होगा। मगर क्या? वो खुद से सवाल करने लगा। अगर वाकई कल खाला रिजवान का रिश्ता ले आई तो अब्बू शायद इनकार न कर पाए, और अगर मैंने रिजवान पर केस किया तो खानदान वालों की स्पेशली वदिया की बदनामी हो जाएगी, और वदिया की बदनामी मैं हरगिज नहीं चाहता। वो चलते चलते रुक गया।
क्या मैं उसे चाहने लगा हूँ? एकदम उसके अंदर से कोई बोला, न, नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? चाहत वाहत का तो मुझे पता नहीं, लेकिन मैं उसे दुख में नहीं देख सकता। अपने अंदर से उभरते सवाल पर वो गड़बड़ा गया। फिर खुद को मुतमईन करने के लिए उसने खुद ही दलील दी। अचानक उसका दिलो दिमाग एक फैसले पर यकजा हुए। हम्म, ये ठीक रहेगा, वो खुद से कहकर वकार साहब के कमरे की तरफ बढ़ा। दस्तक देकर वो अंदर दाखिल हुआ। अबू, मुझे आपसे कुछ बात करनी है, बहुत जरूरी। आज जुम्मे का दिन था। वो अब भी कमरे में बैठी थी। उसने घर के काम करना छोड़ दिए थे, बस कमरा नशीन हो गई थी। जब भूख हद से बढ़ जाती तो खाली पेट के लिए वो कमरे से निकलकर किचन तक का सफर करती, वरना वो दिन रात कमरे में गुजार रही थी। वो पिछले कई दिनों से अपने कमरे में थी। उसने इन पांच दिनों में किसी से कोई बात न की थी और न ही हैरत अंगेज तौर पर आंसू बहाए थे। बस बुत बनी बैठी रहती थी। मामू दाखिल हुए तो वो संभल कर बैठी। वदिया बच्चे, तू ठीक है? वकार साहब की शर्मिंदा सी आवाज उसकी समातों से टकराई। वो सर झुकाकर बैठी रही। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि उससे बात कैसे करें। वो अजीब कश्मकश का शिकार थे। एक अजीब सी बेचैनी, अजीब सी शर्मिंदगी उसका अहाता किए थी। वो अपने एक हाथ से दूसरा हाथ मसल रहे थे, फिर चुप करके उसके पास बैठे। बेटा, मैं शर्मिंदा हूँ, मुझे माफ कर दे। वो सर झुका कर बोले। मुझे तुझ पर यकीन करना चाहिए था, मगर अफसोस उस अक्ल का जो दिल पर पर्दा डाल गई। मैं तुम्हारा कसूरवार हूँ बच्चे, मुझे माफ कर दे। वो शर्मिंदगी से बोले। वदिया ने सर उठाया। अब भी उसकी आंखें वीरान थीं, जिसे देखकर उनके अंदर कुछ कट गया। बेटा, तू मेरी इकलौती बहन की एक ही और आखिरी निशानी है। तू मेरी बेटी है। क्या तू मुझे माफ नहीं करेगी मेरी वदिया? वो उसका चेहरा अपने हाथों में लेकर बोले। मैं शर्मिंदा हूँ बेटा, मुझे माफ कर दे। वो रोने लगे। वदिया से देखा नहीं जा रहा था। बेशक उसका दिल दुखा था, उसे बेएतबार किया गया था, उसकी इज्जत की धज्जियां उड़ाई थीं, मगर वो इतनी संगदिल तो हरगिज नहीं थी कि अपने मामू के सफेद बालों का लिहाज न रखती। अपने उन मामू का जिन्होंने उसे पाला पोसा था, उसके सर पर हाथ रखा था, उस यतीम को सहारा दिया था। उसने अपने हाथों से अपने मामू के हाथ थाम लिए। मैंने आपको माफ किया मामू, वो आहिस्तगी से बोली। वकार साहब की आंखों में खुशी का दीप रोशन हुआ। आली ने उन्हें सिर्फ इतना बताया था कि उसे बड़े पक्के जराए से ये इत्तला मिली थी कि वदिया को अगवा किया गया था, मगर फिर पुलिस को शक हुआ और उन्होंने अगवाकारों को पकड़ने की कोशिश की, मगर उन्होंने डर के मारे वदिया को मोहल्ले में छोड़ दिया ताकि पुलिस से बच जाएं। पुलिस ने रेड की थी, मगर वो पहले ही निकल चुके थे। उसने झूठी कहानी सुनाकर वकार साहब को मुतमईन किया। उसने खाला वाली बात अक्सर छुपाई, इससे रिश्तों में कड़वाहट आ जाती, दरार पड़ जाती घर में। वली की खुशी भी उसे अजीज थी और वो अपने भाई को खोना नहीं चाहता था, लिहाजा वो बात गोल कर गया।
साथ ही उसने वदिया का हाथ भी मांग लिया। वकार साहब की तो खुशी के मारे बाँछें खिल गई थीं। उन्हें और भला क्या चाहिए था? उनकी देरीना ख्वाहिश पूरी हो रही थी। उन्होंने बढ़कर आली को गले से लगा लिया। वदिया बेटे, मुझे तुमसे एक बात और करनी है, उन्होंने खुशी से कहा। जी मामू, वो सर झुका कर बोली। बेटे, तुम्हारे साथ जो हुआ वो बुरा हुआ, मगर हम उसे बदलने की ताकत से महरूम हैं। हमें दुख है इस बात का, मगर हम तुम्हारी आने वाली जिंदगी जरूर खुशहाल कर सकते हैं और उसके लिए मैंने एक फैसला लिया है और मुझे इस बात की पूरी उम्मीद है कि तुम उसे कबूल करोगी। वो उसके सर पर हाथ रख कर बोले, बेटा मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी बहू के तौर पर इस घर में हक से रहो। मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी और आली की शादी हो जाए। वदिया ने फौरन सर उठाया। उसकी आंखों में वाज़ेह हैरत थी। मामू, उसके मुंह से सिर्फ इतना निकला। हाँ बेटा, आली ने खुद कहा है कि वो तुमसे शादी करना चाहता है, उन्होंने खुशी से बताया। आली भाई ने कहा है। ये सुनकर उसकी आंखों के साथ साथ मुंह भी खुला रह गया। अब किस चीज का बदला लेना रह गया है आली भाई? अब तो बस कर दें। वो सोच सकी मगर बोल न सकी। हाथों में पसीना आ गया था। उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या कहे। मामू, मैं शादी आली भाई से कैसे करूंगी? वो बमुश्किल टूटे फूटे अल्फाज में बोल पाई। बेटा, जो हो रहा है वो होने दो, और देखो मैंने जबरदस्ती तो नहीं की ना। तुम्हारी बेगुनाही का भी उसने मुझे यकीन दिलाया है। वो ही है जो तुम्हारा साथ देना चाहता है और मुझे यकीन है कि तुम दोनों खुश रहोगे। बस बेटा, इनकार मत करना, और मेरी भी यही ख्वाहिश है। वो जज्बाती होकर बोले। उसे समझ नहीं आ रहा था कि करे तो क्या करे। उसका सर अचानक भारी होने लगा। क्या मेरी जिंदगी हमेशा मेरे लिए इम्तिहान बनी रहेगी? क्या मैं कभी पुरसकून नहीं रहूंगी? क्या कभी मुझे खुशियां नसीब नहीं होंगी? उसके सामने बहुत से क्या थे। उसने अफसोस से सर गिरा लिया। वो अपने ही सवालों में गुम सर झुकाए बैठी थी। उसके सर झुकने को मामू ने उसकी हाँ कर दाना और मोहब्बत से माथा चूम लिया। मुझे पता था कि मेरी बेटी इनकार नहीं करेगी, बस आज ही निकाह करवाता हूँ ताकि किसी को इनकार करने का मौका न मिले। वो कहकर निकल गए। वदिया ने झटके से सर उठाया। उसने हाँ नहीं की थी। वो इनकार करना चाहती थी। वो कहना चाहती थी कि जिस शख्स से वो बेजार है, जिसका सामना करना निहायत दुश्वार लगता है, जिसको सुनना उसे बुरा लगता है, वो उसके साथ जिंदगी क्यों कर गुजार सकती है। मगर खाली दरवाजा उसे मुंह चढ़ा रहा था, जहां से मामू उसके झुके सर को उसका इकरार समझकर निकाह की तैयारी करने चल पड़े थे। अब मैंने ऐसा कौन सा गुनाह सरजद कर दिया है? कौन सी ऐसी गलती मुझसे हो गई है जिसकी इतनी कठिन सजा मिल रही है मुझे कि सारी जिंदगी आली भाई जैसा बंदा मेरे सर थोप रहे हैं। सारी जिंदगी मामी ने हुक्मरानी की और अब उनका अक्स मुझ पर रोब झाड़ेगा। वो सर थाम कर बैठ गई। उसे याद नहीं पड़ता था कि उसके और आली भाई के दरमियान किसी खुशगवार याद का बसेरा रहा हो।
क्या मुझे कभी ठंडी छांव नसीब नहीं होगी? क्या मेरी सारी जिंदगी कड़ी धूप में बसर होगी? वो बिल्कुल ही मायूस थी। आपा, ये क्या हुआ है तुम्हारे साथ? किसकी नजर लग गई है? ज़किया बेगम अपनी फैमिली के साथ तशरीफ ला चुकी थीं। अब वो उनके गमों को बांट रही थीं। क्या बताऊं ज़किया, वही मनहूस लड़की हमारी इज्जत नीलाम करने पर तुली हुई है। बताया तो होगा शुमाइला ने सारा कुछ। उन्होंने शुमाइला को देखकर कहा। हाँ, बस थोड़ा ही बताया था, सरसरी सा, उन्होंने फट कहा। अब वो तो ये बोलने से रही कि आपा तुम्हारे पल पल की खबर रखते हैं। मुझे तो यकीन नहीं आता आपा उस चिलत्तरबाज का। चेहरे से बला की मासूम लगती है, भोली बनी फिरती है, और करतूत तो देखो उस मनहूस के। वो भी कहाँ पीछे रहने वाली थी, फौरन बहन का दिल रखने के लिए बोलने लगी। हाँ बस आजकल की तो शक्लों पर तो जाना ही नहीं चाहिए। घर की बात ना होती तो कब का बाहर फेंक देती बदकिरदार को, रुकैया बेगम ने नफरत से कहा। ज़किया बेगम शुमाइला को देखकर मुस्कुराई। जवाबन शुमाइला ने आंखें मटकाई जैसे कह रही हो, फिर मानती हो ना अम्मा कि कितना जहर भरा है मैंने वदिया के लिए खाला के दिल में। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, ज़किया बेगम ने अंदर दाखिल होते हुए वकार साहब से कहा। वालेकुम अस्सलाम, अच्छा हुआ आप आ गईं, वो खुशी से बोले। जी बस आना तो था ना, इतनी बड़ी बात जो हो गई है। वो निहायत मक्कारी से अफसोस जता रही थीं। वकार साहब ने अपनी खुशी में उनका अंदाज नजरअंदाज कर दिया। खालू, आपकी तबीयत अब कैसी है? खाला ने बताया था कि आपकी तबीयत पिछले दिनों से खराब थी। रिजवान निहायत अदब एहतराम से किसी शरीफ बच्चे की तरह बोला। आखिर को इस घर के होने वाले दामाद का ख्वाब आंखों में बसाया आया था, कुछ तो शराफत बनती थी ना। हाँ, अल्लाह का करम है। वकार साहब बार बार घड़ी देख रहे थे। अभी तीन बजे थे और उन्होंने निकाह का वक्त असर के बाद का रखा था और घर में किसी को नहीं बताया था। वो जानते थे कि बता दिया तो हंगामा होगा रुकैया बेगम की तरफ से, इसलिए खामोशी में मसलहत थी। शुमाइला उनके लिए जूस लाई। ज़किया बेगम के साथ बैठी कान में बोली, अम्मा बात करो ना, किसका इंतजार कर रही हो तुम? हाँ करती हूँ, वो जूस का सिप लेकर बोली। भाई साहब, वदिया के साथ जो हुआ उसका दुख है हमें, उन्होंने तमहीद बांधी। है तो वो घर की बच्ची, इसलिए बस दिल दुख जाता है उसके लिए। मैं तो हूं ही हमदर्द दिल की मालिक। वकार साहब ने उनके इस फिक्रे पर उन्हें ऐसे देखा जैसे ये फिक्रा उनकी पर्सनालिटी से मेल न खाता हो। बस इसीलिए मैं आज भी अपने रिजवान के लिए उस यतीम बच्ची का हाथ मांग रही हूँ। मुझे तो खुदा का खौफ है, वरना भला एक यतीम दूसरी बदकिरदार लड़की को भला आजकल के जमाने में कौन मुंह लगाता है, बताओ भला। वकार साहब के तेवर बदले, माथे पर शिकने नमुदार हुई। रुकैया बेगम ने भी हैरानी से देखा।
अभी उसके खिलाफ थी, साथ ही उसका रिश्ता मांग रही हैं। बस भाई साहब, अब आप मेरे इकलौते होनहार बेटे के लिए उसका रिश्ता दे दें। वो ऐसे बोली जैसे एहसान कर रही हों। अम्मा, ये तो तुम नेकी कमाओगी, वरना ऐसी लड़की जो दो रातें बाहर गुजार कर आई हो, उसे कौन अपनाएगा? मुझे फख्र है तुम्हारी सोच पर अम्मा। शुमाइला ने फौरन अपने माँ के फैसले को दाद दी। वकार साहब अब भी खामोश थे। हमने सोचा चलो खाला की इज्जत भी रह जाएगी और वदिया को ठिकाना भी मिल जाएगा। ये तो भाई की जिद थी कि शादी करूंगा तो सिर्फ वदिया से ही करूंगा, वरना हमें तो रिश्ते बहुत, एक से एक लड़की हमारी नजर में, मगर रिजवान की खुशी के आगे हम चुप कर गए। नायला ने अपना हिस्सा डाला, जबकि रिजवान के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। तुम्हारा बड़ा हौसला है जकिया कि अब भी तुम उसका रिश्ता मांग रही हो, रुकैया बेगम ने कहा। जकिया बहन, आप अपने होनहार बेटे का रिश्ता उन्हीं लड़कियों से कराएं जो एक से बढ़कर एक हैं। वकार साहब ठहरे हुए लहजे में बोले। अव्वल तो ये कि वदिया बदकिरदार नहीं है, दूसरी बात उसका एक रिश्ता आया है और वो लड़का उससे खुद शादी का ख्वाहिशमंद है। वो आपके बेटे से हजारों नहीं करोड़ों गुना बेहतर है। ये सुनकर सबका मुंह खुल गया। लो भला कौन ऐसा है जो उस लड़की को मुंह लगा रहा है? एक बार फिर इनकार पर जकिया बेगम का पारा चढ़ गया। सारी हमदर्दी हवा हो गई और वो तड़क कर बोली, जो भी है बहुत शानदार है, फख्र है मुझे उस पर। वो बुलंद आवाज में बोले, आप आई हैं तो बहुत ही अच्छा है, आप भी इस मुबारक साथ का हिस्सा बनेंगी। आज ही वदिया का निकाह है, असर के बाद आप खुद मिल लीजिएगा। वो कहकर निकल गए, जबकि पीछे सारे लोग तो उछल ही पड़े। आपा, तुमने बताया ही नहीं कि उसका निकाह है। ज़किया बेगम के चेहरे पर नागवारी वाज़े थी और आवाज में गुस्सा, जबकि रुकैया बेगम खुद भी शौक की हालत में बैठी थीं। मुझे भी तो अभी मालूम हुआ है कि उसका निकाह है। वो हैरानी से बोली। लो, किए कराए पर पानी फिर गया। रिजवान बोला। नायला ने टोका देकर उसको उसकी गलती का एहसास कराया। शुमाइला बार बार पहलू बदल रही थी। कौन आ गया है जो इस मनहूस से निकाह कर रहा है? सारा किया कराया पानी में जा रहा था जो उसे मंजूर नहीं था। तुम तो बस अब निकाह का इंतजार करो उसे देखने के लिए। नायला नागवारी से बोली। अच्छा ही है कि इस मनहूस का निकाह है, अब घर से तो जाएगी ना। रुकैया बेगम उठकर चली गईं। सारी बिसात हमने बिछाई और जीत कोई और रहा है। पता है कि कितने पापड़ बेले थे मैंने तुम लोगों के कहने पर। रिजवान गुस्से से बोला। तो हमें क्या पता था कि ऐसा कुछ हो जाएगा। अब तुम बार बार मुंह न खोलो, किसी ने सुन लिया ना तो लेने के देने पड़ जाएंगे। शुमाइला चिढ़ गई।
बेटा तुम तैयार हो जाओ, तुम्हारा निकाह असर के बाद है, मामू कमरे में आकर बोले। वदिया ने बेबसी से मामू के खुशी से भरपूर चेहरे को देखा। मुझे बड़ी खुशी है बेटा कि तुम आली की दुल्हन बन रही हो। वो उस रिजवान से करोड़ों गुना बेहतर है जो अब भी तुम्हारा सवाली बना नीचे रिश्ता लेकर आया है, वकार साहब फखर से बोले। रिजवान का नाम सुनकर वो सरतापा लरस गई। वाकई रिजवान से तो आली भाई बहुत बेहतर हैं। अगर आली भाई ना हो तो मामी मेरी शादी रिजवान से करा देंगी। जो कुछ हो चुका है उसके बाद तो सारे मान जाएंगे। सोचों का धारा किसी और रुख बहने लगा। मतलब अभी तक किसी को नहीं पता कि मेरा निकाह है, वो भी आली भाई के साथ। इसीलिए अभी तक कोई हंगामा नहीं हुआ था। यकीनन मामी को नहीं पता होगा, वरना वो तो कयामत बर्पा कर चुकी होती। वो सोच रही थी। फोन की घंटी बजी तो वकार साहब मुतवज्जा हुए। हाँ वली यार, मैंने किया था फोन। मैंने कहना था कि जल्दी आ जाओ असर तक। हाँ हाँ, वो कहते हुए चले गए थे। वो खामोशी से उठकर वॉशरूम में घुस गई। वकार साहब सहन में बेचैनी से टहल रहे थे। वो आली का इंतजार कर रहे थे। असर हो चुकी थी, मगर वो अब भी लौटा नहीं था। गेट खुला और यूनिफॉर्म में मलबूस आली अंदर दाखिल हुआ। कहाँ रह गए थे यार तुम? वो फौरन बढ़े। अबू बस काम जरूरी था, आपने अम्मी को बता दिया क्या? वो बेचैनी से बोला। नहीं बेटा, मैंने कहा ऐन वक्त पर बताऊंगा, वरना वो हंगामा बर्पा कर देगी। मगर अब्बू ऐन वक्त पर अगर कोई। चलो बेटा, जो होगा अच्छा ही होगा, उन्होंने उसकी बात काटी। बस तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, मौलवी साहब आते ही होंगे। जैसे ही अंदर बैठे खाला और रिजवान पर आली की नजर पड़ी, उसका खून खौलने लगा। उसने मुट्ठियां भींच लीं। सबके लटके हुए चेहरे बता रहे थे कि उन्हें भनक तो हो गई है। उसे एक अजीब सी खुशी हुई उनके चेहरे देखकर। अरे वाह अब्बू, आपने निकाह पर खाला को भी बुला लिया, वाह जी वाह, वो तंजिया हंसी हंसते हुए बोला। अच्छा है, जितने ज्यादा गवाह होंगे उतना ही अच्छा है। अच्छा भाई, मैं जरा फ्रेश हो जाऊं, वो कहकर ऊपर चल पड़ा। वदिया को तैयार क्या होना था, नहाकर उसने आम से कपड़े पहन लिए और चुप करके बैठ गई। दिल तेज तेज धड़क रहा था। अपनी आने वाली जिंदगी का सोच सोच कर ही उसके पसीने छूटने लगे थे। वो बस खुदा से रहम मांग रही थी। आली तैयार होकर निकला तो दिल ने ख्वाहिश की कि एक दफा वदिया से मिल ले। वो बढ़ा, मगर कुछ सोच कर रुक गया और नीचे आ गया। अब्बू, मौलवी आ गए क्या? वो निक सिक तैयार होकर नीचे आ गया। सफेद शलवार कमीज में वो बहुत हैंडसम लग रहा था। नायला ने आंखों ही आंखों में उसे दिल में उतारा। हाँ बेटा, आ गए तुम, चलो तुम तैयार हो, उन्होंने खुशी से कहा। वो आज खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। तुम अपने दोस्त वगैरह को बुलाना चाहो तो, वकार साहब बोले।
नहीं अब्बू, बस गवाह होने चाहिए। वो लाउंज में सीढ़ियों के करीब खड़े ही बातें कर रहे थे। लड़का कौन है? रुकैया बेगम का सब्र का पैमाना आखिर लबरेज हुआ। अम्मी, लड़का आपके सामने ही तो है, आली खुश होकर बोला। रुकैया बेगम ना समझने वाले अंदाज में इधर उधर देख रही थीं। कहाँ है वो लड़का? मुझे तो बस घर वाले ही दिख रहे हैं, वो खतरे हैरानी से बोली। अब्बू चले ना, अंदर मौलवी साहब बुला रहे हैं, वली आकर बोला। लड़का अभी तक नहीं आया, आप उसे तो बुलाएं, वो परेशान था। आली नपे तुले कदम चलकर रुकैया बेगम के सामने आया। अम्मी, आज आप मुझे मुबारकबाद दें, आज मेरी जिंदगी का बहुत बड़ा दिन है, आली खुशी से बोला। वो अब भी हैरान और परेशान थी। क्या सब पहेलियां बुझवा रहे हैं? सीधी तरह बताओ कि वदिया का निकाह किससे कर रहे हो? वो अब चिढ़ गई थी। अम्मी, वदिया का निकाह आली वकार से है। आली पुरजोश था। क्या तुम कर रहे हो उस बदकिरदार लड़की से निकाह? उनकी आवाज बेहद बुलंद थी। जी अम्मी, मैं कर रहा हूँ, अपनी मर्जी से कर रहा हूँ। आली के ठहराव में कोई फर्क नहीं आया। वो इसी हंगामे की उम्मीद कर रहा था। सबका रंग उड़ गया, खुसूसन नायला का चेहरा तो उतर ही गया। हरगिज नहीं, मैं तुझे तेरी जिंदगी बर्बाद नहीं करने दूंगी, चल तू मेरे साथ। वो उसका हाथ पकड़कर बोली। नहीं अम्मी, मैं अपनी जिंदगी बर्बाद नहीं कर रहा, बल्कि ये मुझे लगता है मेरी जिंदगी का बेहतरीन फैसला है। आली तो समझ नहीं रहा, वो मनहूस लड़की पहले माँ बाप को निगल गई, फिर तेरी दादी को निगल गई और अब वो तेरी जिंदगी भी खा जाएगी। तू समझ नहीं रहा है। वो चिल्ला रही थी। कमरे में वदिया को आवाजें साफ सुनाई दे रही थीं। उसके दिल में जो आली भाई को लेकर थोड़ा बहुत ख्याल भी था कि वो अच्छे हैं, वो पुख्ता हो रहा था। अम्मी, ना तो वो मनहूस है, ना ही उसकी वजह से कोई मरा है। ये सब बातें जिन्होंने आपके दिमाग में डाली है ना, वो खाला को देखकर बोला, वो शायद भूल गए हैं कि जिंदगी का मालिक तो वो जात है जो अर्श पर है। वो जब चाहे रूह की डोर जिंदगी की पतंग से काट सकता है, ना उसमें किसी की मर्जी है और ना ही कोई कुछ कर सकता है। वो तहम्मुल से रुकैया बेगम को समझा रहा था। वो चिल्ला रही थी कि वदिया ने कोई जादू कर दिया है, फलां फलां और भी बहुत कुछ, मगर आली ने कान नहीं धरे और चुपचाप ड्राइंग रूम में चला गया। वो जानता था कि इस वक्त उन्हें समझाना बिल्कुल बेकार है। अजीब हंगामे के दौरान निकाह हुआ था। रुकैया बेगम का गम और इश्तियाल के मारे बुरा हाल था। वली कोशिश कर रहा था कि उनकी तबीयत ना बिगड़े। गुस्से के मारे उनका बीपी एकदम हाई हो गया था, जिसकी वजह से उनकी तबीयत खराब हो गई थी। वो बड़ी मुश्किलों से उन्हें दवाई खिलाने में कामयाब हुआ। तुम और बना लो अपने प्लान, सब पर पानी फिर गया। नायला रो रही थी और गुस्से में शुमाइला को कोस रही थी। मुझे तो खुद समझ नहीं आ रहा कि आखिर हुआ क्या है ये सब। मेरा तो अपना दिमाग काम नहीं कर रहा। वदिया की शादी हुई तो ठीक था, मगर आली ने की।
ये बात हजम नहीं हो रही। वो खुद सर पकड़े बैठी थी। हाँ हाय, सारे अरमानों पर पानी फेर दिया भाई साहब ने। मैंने कितना सोचा था कि आली और नायला की शादी कराऊंगी और उस लड़की को बहू बनाकर उसकी जायदाद पर राज करूंगी, मगर ये तो आवा का आवा ही पलट गया। वो तीनों शुमाइला के कमरे में बैठी थीं। ज़किया बेगम और शुमाइला अपनी भड़ास निकाल रही थीं और नायला आली के निकाह पर आंसू बहा रही थी। अच्छा बस करो रोना धोना, अभी सिर्फ निकाह हुआ है ना? शुमाइला नायला के सूं सूं से तंग आकर बोली, जो एक के बाद एक टिशू नाक पोंछ कर गिरा रही थी। तुम बस मेरी एक बात पल्लू से बांध लो, तुम आली का पीछा ना छोड़ना, उसके पीछे ही लगी रहना, अपनी अदाओं के जाल में उसे फंसाओ, फिर ये वदिया का किस्सा भी खत्म कर देंगे। शुमाइला उसे समझाते हुए बोली। लो भला अब क्या फायदा? नायला नाक साफ करके बोली। फायदा ही फायदा है, जज्बात में आकर आली ने फैसला किया है। वदिया से उसकी वैसे भी कभी नहीं बनी, अब मैं उसका जीना और भी दुश्वार कर दूंगी कि अब के वाकई वो भाग जाए। शुमाइला ने उसे अपने आने वाले इरादों से बाखबर किया। और रही खाला की बात, तो वो तो वैसे ही नफरत करती हैं उससे, अब निकाह के बाद तो उसकी शक्ल भी नहीं देखेंगी, बस ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, वो खुद ही जान छुड़ाने की करेगी। और वो भाई साहब, ज़किया बेगम ने याद दिलाया। अरे रहने दो उन्हें अम्मा, बस तुम देखना, अब वो खुद जाएगी तो वो भी क्या कर पाएंगे, बस हाथ मलते रह जाएंगे, वो तसल्ली देते हुए बोली। चलो देखते हैं कि ऊंट किस करवट बैठता है, ज़किया बेगम सर पकड़ कर बोली। novel अभी जारी है, बहुत जल्द मिलते हैं novel की आखिरी किस्त के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।